जाएंगे और शुरू करो बात नहीं और मुझे ऐसा मतलब जानकारी मिला है कि इस बार के एकजाम में डेड़ सो कुष्टन सी एंटी एस्पिटी से ही पूछा जाएगा और यह सूचना जो है जेपी एसी ने लीक कर दिया उसका सारे लोगों को पता चल गया तो बाकी लोग गो सब बाकी टॉपिक पढ़ने एटर और मी एसा ही है ना कितने लोग है जो पीछे कई दिन सेति आ है कि सब हो जाता है कि चार सवाल कुछेंगे एक्वह कर कि ने एक का जवाब नीए क्लास किया हुआ होना अलग बात है और क्लास में अगर कोई चीज पढ़ाया जा रहा तो उसका अपना importance है अभी खास करके मैं मैं आपको वही सारी चीजे पढ़ा रहा हूं आपको मैंने कहा ना मैंने कल क्लास लिया कल मुझे से इंटी पढ़ाना था नहीं पढ़ाया कल मैंने आपको economic important section क्योंकि मैं जब previous year देख रहा था तो मुझे दिखा कि यहां से तो कई question पूछे गया है अलग-अलग exams में तो मैंने का इसको खतम कर देते हैं आप घर पे जाके घटना के बल सी न्टी एस पिटी से तो selection नहीं होगा ना क्लास में जो बाकी चीजे चल रही हैं वह भी आपके लिए बहुत जरूरी है चले ठीक online में जितने लोग जुड़े हैं उनको भी बहुत-बहुत उनका स्वावयत है वही इसको एक बार ना मेरे mobile कर दो ताकि messages हम पढ़ सकें थोड़ा एक सिटन आज दिखें आज की क्लास में हम लोग cntspt का introduction देखेंगे जो कि पूरी cnt बात इतने ही hello hello बात करने आये हैं इतना important topic शुरू हो रहा है फिर भी बात करेंगे तो कैसे चलेगा तो क्या है कि पूरा जो cntspt act उनिश्ची तुरुप से आपको बहुत परिशान करता है उसकी एक वज़ा यह है कि उसमें मैंने पहले भी कहा है कि उसमें जो terms है वो सारे terms ही बहुत typical है तो कानून है कानूनी terms होते ही और उपर से sections है तो section तो इसलिए बहुत आपको परिशान नहीं करेगा कि quality में articles पढ़ने के आपको आदत है आपने पॉलिटी में articles पढ़ा होगा वी fundamental rights पढ़ा होगा डूटी पढ़ा होगा आप जानते कि आर्टिकल्स पढ़ने का क्या तरीका आपको आर्टिकल्स का कम से कम जो हेडलाइन से वो पता होता है और थोड़ा उसके अंदर की चीज़े पता होती है तो वो सब चीज़े हम देखेंगे बट सी एंटी एक्ट और इस्पीटी एक्ट को समझने के लिए बहुत जरूरी कि मुसका बैकडाउंड समझने है क्योंकि आप देखेंगेँ आपका जो पुरा सिले बस है उसमें तीन स्रुक्ष्ण दिया फ़ए यहां से एक दिया वा है सीएंटी एक्ट पांट सवाल पुछे जाएंगे इसपीटी एक्ट पांट सवाल पुछे जाएंगे और अन्यय राज्य परक अधिनियम अधर estate related acts और भी इससे जुड़े हुए जो acts हैं भूमी से समंदित उससे दो प्रशने पुछे जाएंगे तो CNT और SPT के अलावा जमीन से जुड़े हुए और कौन से act है एक act है पेसा पेसा सुना है तो पंचायत extension institutional area करके एक act है एक वहाँ से कोई सवाल act बनाया गया उसकी बनाने की प्रक्रिया में अपना इसका background है और CNT SPT बनाने के पहले जहारकन में और भी कई सारे act बनाये गया मतब उस समें जहारकन नहीं था बंगाल का हिस्सा था बट इस छेतरी के लिए और भी बहुत सारे acts बनाये गए कम से कम 57 ऐसे acts बनाये गए जहां से दो question जो अलग से दिया हुए उसके पूछे जाने के समभाव में है तो हम लोगों को background समझना बहुत जो रहे दूसरी बात ही है कि जब हम किसी जैसे आप polity में भारत का constitution पढ़ते हैं तो constitution एक व्यक्ति तब तक नहीं समझ सकता है जब तक उसको यह नहीं पता हो को constitution बनाया क्यों गया इसको बनाने के पीछे purpose क्या था इंडिया के constitution में जो provisions हमने डाले हैं उसका background 1773 से शुरू होता है आपने 1773 के regulating act से लेके 1935 के भारत सासन अधिनियम तक polity में चीजें पढ़ी होंगी कहीं न कहीं class में या class से बाहर और आपने देखा होगा कि वहांके बहुत सारे provisions भारत के समझान में लिये गए और 1935 का तो बहुत लिया गया बाकी पीछे से भी लिया गया इसके साथ-साथ हमने जो भारत का समिधान बनाया उसकी प्रेणा हम लोगों को कई अलग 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 देशों से लिया आप sources के रूप में पढ़ते हैं भारत का जो समिधान बनाये गया उसका blueprint तयार करने के लिए constituent assembly मिली बनाई गई तो ठीक इसी तरह की बाते किसी भी act के साथ हो सकते हैं अगर उसको हम समिधान से compare करें एक तो यह कि इसका background क्या है क्यों से इंटी act बनाये गया तो हम पूरी बात समझेंगे आज उसी पर हमारी class वे फोकस्ट रहेगी दूसरी बात यह कि यह जो act बनाये गया तो क्या इसके लिए हमने किसी source का इस्तिमाल किया है क्या हमने कहीं से प्रेणा लिये तो यह भी एक सवाल बन सकता है तीसरा इसका blueprint कैसे तयार किया गया किस ने तयार किया गया तो इन सारी चीजों पर हम बातचीत करेंगे लेकिन क्विस्ट भूमी background is very important आज की पूरी क्लास हम लोगों की background में चली जाएगी क्योंकि लंबा सेक्सन है बहुत सारी घटना है बिच बिच में घटी और तमाम चीजों को हम connect करने की systematically कोशिश करेंगे ठीक है उससे पहले दो तीन और बहुत important चीज आप से कहना है एक तो आप का exam एकदम सर पे है ज्यादा time है ने उमीद है कि 17 March को परिक्षा हो जाएगी 90% chances है कि 17 March को परिक्षा होगी 10% का हम लोग रख लेते हैं क्योंकि जारखन में कुछ भी हो सकता है तो 10% 90% chance है कि 17 को परिक्षा हो जाएगी JPS से तयारी कर रही है मैडम का retirement होना है election है सरकार के पर दबाव है तो सारी चीजे मिला के परिस्थी यही बता रही कि 17 को exam होगा अब इस exam को crack करने के लिए आपके पास जो strategy होनी चाहिए अभी तक जो आपने बनाए अब आगे क्या strategy होनी चाहिए हम दो मिनट में इसकी चर्चा कर रहे हैं आपको जो चीजें आप पढ़ रह आते हैं आप लोग बीच में पैसा पकर दते हैं कि टेस्स देना है थो पैसा लएगा तो तो लएगा बहुत आउपी बात है तेस्ट बनवाने के पीछे खर्च होता है, टेस्ट का content बनाने के पीछे खर्च होता है, प्रिंटिंग में खर्च होता है, जो लोग बनाते हैं, उनको salary देनी पड़ती है, तमाम उसके पीछे expenditure तो पैसा तुम्हें लोगा, ऐसे तुम्हें कराऊंगा नहीं, वैसे भी free का चीज़ का कोई value नहीं करता है, आपको बताए, JSC का test एक हम लोगों ने free करवाया, उसमें 1200 लोगों ने registration करवाया, 200 लोग आए, और एक हम लोगों ने पैसा लेके करवाया, उसमें 10,000 लोगों ने registration करवाया, 5000 लोगों ने और phone किया, registration खतम होने के बाद कि सरव ले लिजे, हम लोगों को लग रहा था कि मजाग कर रहे हैं, तो उनका नहीं लिया हम लोगों ने, तो free का वैसे भी लोग value नहीं करते हैं, तो थोड़ा तो आपक के लिए मुझे 500-700 रुपया free होगा, 800 है, मान लिजे, आप मेंसे 100 लोग जोड़ जाएंगे, तो 800 into 100 रुपीज कितना होगा, कितना रुपया आएगा मेरे को, मान लिजे, आपको ऐसा लग सकता है आप मेंसे लोगों को, कि सर इसली बोले कि सर को पैसान है, तो कितना क्या होगा, 700 में? साथ से 100 रुपया कोचिंग का मेरा कर्च है, 600 से क्या हो जाएगा मेरा बताइए, बहुत फरक तो नहीं पढ़ेगा, कि पढ़ जाएगा, बहुत फरक, नहीं पढ़ेगा, मैं बैट के, एक महीना मेना करके, किताब लिग दोंगा, तो 20-25 रुपया का माल देख लिएगा हम लोगों ने कोशिश किया है कि ना तो JPSC के स्टेंडर से बहुत उपर जाएं और ना उससे नीचे रिखें उसके आस पास रिखें एक्जाक तो नहीं बोल सकते ने एक्जाक का मतलब होता है कि हम जो पूछ रहे वही JPSC में आएगा यह तो संभव नहीं है जिस तरह के क्विस्टन का ट्रेंड रहा है JPSC का और जो पिछले दो बार एक्जाम हुआ उसके आधार के इस बार क्या बदल सकता है पूरा जो टेस्ट पेपर है प्रैक्टिस सब मैं मॉनिटर करता हूँ मेरे मॉनिटरिंग में तयार होता है निशित रुप से मैं उसमें लोग गलती करते हैं एक्जाम के दिन सीधा रंगरे नाम में एक मिस्टेक हुआ आपने 200 में से 180 कुष्टन सही बनाया थे बाहर हो गया फिरा बुलेगा JPSC में सेटिंग हो गया आपको यमारी गलत है मैंने पहले भी आपको पता है तो आप यह करिए टेस्स आप जरूर द इसके questions भी बहुत ही मतलब मेहनत से और एकदम up to mark हम लोगों ने कोशिश किया है कुछ ऐसे मुझे लगता है कि एक का 300 रुपया प्रिंट है तो आपको दुकान में तो इसकांट करके मिलता होगा एक का 200 रुपया प्रिंट है तो आप ले लिजे आप जो है चुकि यहां से किताबे जिनरली नहीं देते हैं उसमें बहुत सारे टेकनिकल प्रॉबलम है जो फ्री वाला सारसंग्र वही हम लोग देते हैं बाकि इधर बगल अगल में दुकान है आप जाके बोल दीजेगा दुकान वाले को अरुन सर बिजें तो 10-15 रुपया वैसे भी वो कम कर देग हां किसी को मैं बोल दूँगा यही न चाहते हैं आप दस रुपया बच जाए आपका हां सैलेरी मिलेगा एक लाग दस रुपया बचा रहे हैं तो थोड़ा सा न इन चीजों पर ध्यान दीजिए इट इस वेरी इंपॉर्टन अभी देखिए आप में से जितने लोगों के सार संग्रा नहीं है यहां से नहीं मिला है आप ले लीजे मेरे कहल से सबको मिल गया होगा जो इंग्लिश मेडियम के लोग है उनको 23 तारीक को मिल जाएगा 22 को आज कितना तारीक है 20 19 कितना है 21 21 तो कल हम लोगों के शाम में किताब आएगी परसो आप लोगों को हम इंगल अभी तो आये नहीं है, आजाएगा तो हो जाएगा, कली आजाएगा रात में, ऑनलाइन भी अविलेबल हो जाएगा, उसके बाद current affairs पढ़ना हो, तो अगर JSC मिलिया हो, तो ठीक है, वही current affairs हम लोग दूसरा नहीं बनाया है, हम लोगों ने, अलग से current का कुछ material दे देंगे, और mains के लिए खोठा की किताब अभी हम लोगों ने बनवाई है, तो इसमें खोठा भाषा और ऐसे शाहित, लिखा, देखी रहे हैं, खोठा भाषा और शाहित्ते करके, तो जिनका खोठा होगा, वो एक बार देख सकते हैं, कि किताब अच्छी है, नहीं है, मैं ऐसे जवर हैं हम लोगों को, CNT Act में, तो दो कानून हैं हमारे यहां, और यह जो कानून है, CNT और SPT, यह किस चीज़ से संबंदित कानून है, भूमी से संबंदित कानून, तो हमारे यहां जो Land Related Acts है, आपके syllabus में लिखा हुआ है, भूमी संबंदी अधिनियम, Land Related Acts, तो इसमें दो Act म हम लोगों को पढ़ना है, एक का नाम है, एक वर बुला यह office है, बुला लिए, आवाज कमा रही है, वह तो अचानक कैसा बोलाग मैं डर गया, क्या हो गया, बड़ा आराम से बुला करिए, हम लोगों का दिल एक दम छोटा सा है, वो भी धड़कता है, इस speaker on कर दो विखी, आवाज कम जा रही है, बचो की fan man भी चल रहा है ना, इस वज़े से, on कर दो, देखे, मैं पूरी कोशिश करूँगा, कि सरल से सरल भासा में C&T, SPT आपको पढ़ाया जाए, ठिक, मेरी जितनी capability है, उसको सरलता से present करने का, मैं उतनी सरलता से करूँगा, ताकि आपको किसी प्रकार का तनाव या किसी प्रकार का tension नहों के रहे, यह क्या आगया, वो क्या हो गया, और आप यह विश्वास मन में रखे, कि यह दोनों कानून बहुत आसान है, इसमें कुछ भी दमवम नहीं है, चुकि शुरुआत में मैं भी पढ़ता था, पहली बार मैंने जब पढ क्योंकि बहनों ही high court में practice करते हैं, तो मैंने उनकी मदद से दो-तीन वकीलों के साथ मिलके पूरा CNT, SPT पर discussion किया, कि actually है क्या यह, उसके बाद एक judge अंकल हैं, आप जानते हैं, हमारे यहां आते हैं, मैंने उनको कहा, तो CNT के मामले देखने वाले एक judge से उन्होंने मेरा प आपको कोई समझाने वाला है, आपके अंदर capability है समझने के तो बहुत आसान है, तो हम कोशिश करेंगे कि हम आसानी से समझाएं, ठीक है, लेकिन उसके पहले हम लोग इसका background कर दिये, विकी, करो भाई, थोड़ा तो इन लोगों से डरा करो तुम, इसे भी दूबले पतले ह गायब कर देंगे लोग, यह सही बोल्डर नहीं बिचरा डर जाएगा, करना नहीं इसा कुछ, हो गया, आरी आवाज, अब माईक उपर कर, अभी, अभी आरी है, अभी ठीक है, नहीं आरी, पीछे, क्या संजी, पूलदर बोल गया, हां, देखे, प्री डीटर्माइन था, उनका क्यों सी पर सुनना है, इसका नहीं सुनना, चलो कर दो भाई, जनता जनारदन होती है, कोचिंग में बच्चे ही सब कुछ होते हैं, इसलिए आपकी बात मानी जाएगे, इसका मतलब भी नहीं कि हर बात मानी जाएगी, करो करो जल्दी करो, तो आम लोग अगले एक गढ़ी घंटे जो भी समय लाएगा, इसका बैक्राऌन समझने की कोशिश करेंगे, इसका बैक्राउन समझने में टाइम लाएगा, एक जोटी जोटी बात जो चोशिश करेंगे, कि आपको हम बताते चले। ठीक है हो गया है हो गया है हो गया चलिए अभी ठीक है उसका वो ठीक कर दो ताकि आवाज न करे ठीक है हो गया ना अभी आ रही आवाज है ठीक चलिए देखे तो दो कानून हम लोगों को समझना है एक का नाम है सी एंटी एक आप सब लोग जानते हैं छोटा नागपूर ती अधिनियम और यह कब का कानून है 1908 हिस्ट्री का है यह सब को पता है और दूसरा कानून का संदर्ब में अगर हम देखें तो हमको क्या समझना है एक तो हम इसका बैक्ग्राउंड समझने की कोशिश करेंगे कि इसकी प्रिष्ट भूमी क्या रहे यह बहुत इंपोर्टन है बैक्राउंड समझने की कोशिश करेंगे इसका अबजेक्टिव क्या रहा तो बैक्राउंड समझने की कोशिश करेंगे कि इसकी विशेष्टा क्या रहे इसकी फीचर्स इसके कारेक्टर्स इसकी विशेष्ट हैं उसकी dependency terminology पे हैं तो इसमें important terms terminology शब्दावली शब्दावली की class जिस दिन होगी उस दिन आपका cnt spt आधा अपने आप खतम हो जाएगा बाकी धारा पढ़ना के वल formality रहेगा और पांचमा क्या रहेगा इसके sections इसकी धाराओं में क्या provision के जो शब्दावली को अधार बना के करेंगे और छठा section क्या पढ़ेंगे हम लोग cnt और spt में basic अंतर क्या है differences इतनी चीजों को हम पढ़ने समझने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहला part है background हम देखेंगे कि background क्या रहा cnt और spt act का it is very important ठीक है तो आप जानते cnt 1908 में आया कोई दिक्कत नहीं है लेकिन cnt क्यों आया इसके पिछे बहुत सारे जनजातिया विद्रों हैं तो हम अपनी बात पहले शे शुरू करते कानून किस ने बनाया अंग्रेजों ने देखें भारत में अंग्रेजों का आगमन इसको अपनी के रूप में हुआ यहां पर व्यापार करने लेगे फिर दीरे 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 वो दूसरी पॉलिटिकल चीजों में इंवाल्व होने लेगे बहुत इंपॉर्टेंट टाइम लाइन है 1765 इसको भी ध्यान में रखें लेगे टाइम लाइन को 1765 क्यों अंग्रेजों को दिवानी राइट्स में ले यह दिवानी राइट्स क्या होते है दिवाना दिवानी वाला दिवानी नहीं है तो मेरा दिवाना मैं तेरी दिवानी वो वाला नहीं है यह दिवानी का मतलब है भूमी से लगान वसुलने का अधिकार जैसे कोट में जो मामले होते हैं केश होते हैं तो उसमें एक दिवानी मामले आते हैं का अपराधिक मामले आते हैं तो दिवानी अधिकार का सीधा सीधा मतलब क्या था माल गुजारी माल गुजारी जिसको हम टैक्स बोल सकते हैं लगान बोल सकते हैं कि वसूली का अधिकार किसको मिल गया अंग्रेजों को मिल गया किस ने दिया शाह आलम दीती है जो उस समय का शासक था यहां पर बंगाल के चित्र में उसके द्वारा यह अधिकार उसको दिया गया यहां तक कि बंगाल और उसी से बाद में क्या बना बिहार और उसी से बाद में क्या बना उडिशा और इसी बिहार से क्या बना ज्हारखंड तो क्योंकि ज्हारखंड भी इसी से बना इसलिए इसका मतलब यह इधिकार उनको ज्हारखंड के छेतरी के लिए भी मिला तो हमारा कंसर्ण क वो मालगुजारी इकठा करते थे और मालगुजारी इकठा करके जो राजा हुआ करता था जो भी उसमें सा सकते उनको उसका एक हिस्सा वो पहुँचा देता था इतनी बात समझ में आ रही है फिर क्या हुआ आप जानते हैं कि 1767 इन 1767 आप सब लोगों को पता है कि पहली बार अंग्रेजों का जहारखन के छेतर में प्रिवेश हुआ सब को पता है जहारखंड में अंग्रेज का वाए 1767 में किस छेत्रे से आए जहारखंड में अंग्रेजों का प्रवेश कौन राजा था इसमें सीभू में जगनाठ धाल राजा था प्रवेश तो इस समय सीभून के छेत्रे से हुआ और यहां पे जगनाठ धाल और जानते हैं उसने अंग्रेजियों से समझाता किया और फिर अंग्रेजियों को स्विकार किया कि भहिया हम तुमको कुछ टैक्स दे देंगे, कुछ आपको हम कर दे देंगे लेकिन जब अंग्रेज यहां है तो यहां पर भी मालगुजारी की विवस्था लागू हो गई, दिरे-दिरे यहां से मालगुजारी वसूलने लगे, फिर जानते हैं भारत में एक जमिंदारी विवस्था शुरू ही, इस घटना के लगबग कुछ सालों के बाद, 10-15 सालों क बाद, 1793 इस्वी में, बंगाल के छेत्र में एक विवस्था शुरूवी कौन सी विवस्था? अस्थाई बंदोबस्त, यह सब को पता है, यह आपने एकोनौमी में या हिस्ट्री में कहीने कहीं जरूर पढ़ा होगा, जिसको हम जमिंदारी विवस्था भी कहते हैं, यह इनों को समझ लें, यह बहुत जरूरी चीछ चल रहा है, बाद में करा लेना, जैसे जैसे अंग्रेजों का इंटर्फेरेंस बढ़ रहा है, वैसे वैसे अंग्रेज यहां की विवस्था को अपने इसाब से ढालने की कोशिश कर रहे होगी, अंग्रेजों के इस छेत्र में के छेत्र में छेत्रिया राजवन्स हुआ करते थें। कौन हुआ करते थें। आपने बहुत सारे राजवन्सों के बारे में हिस्ट्री में पढ़ा होगा। धाल के छेत्र में धाल राजा, सिंभूम के छेत्र में, समझ रहे न, सिंग वन्स के राजा, पलामू के छेत्र में खरवार या मानभूम के छेत्र में तमाम अलग-अलग इस्तों में अलग-अलग पकार के राजाओं के विवस्था आपने पड़ी होगी। प्रभा हुआ करता था ये जनजातिय समुदायों के द्वारा और जानते जनजातिय समुदाय की आदिवासी समुदाय की प्रम्क विसेस्ता रही है आत्सनी अतिहासिक रुप से कि इनके यहां का जो पूरा सिस्टम है विसेस प्रकार के कानून से संचालित होता है जो लिखि चीजे लागू थी customary law English में लिख लिजेगा, customary law, customary law की 2-3 खासियत है, आप अलग से कहीं पर note कर सकते हैं, आप करना चाहें तो कर लिजे, customary law क्या होता है, रोड़ी जन्य विदी, ठीक है, customary law क्या होता है, रोड़ी जन्य विदी, इसके बारे में 2-3 बाती, कभी भी काम आ सकता, पहला कि ये मौकिक होता है, लिखित नहीं होता, पहला लिखित नहीं होता, इसका कोई लिखित प्रारूप आपको नहीं मिलेगा, तो समाने तोर पर क कानून क्या होते हैं, लिखित होते हैं, हमारे यहां जो भी कानून बने होते हैं, सब लिखे गया हैं न, ये लिखे नहीं होते हैं, ये मौकिक होते हैं, तो भई कैसे लोगों को पता चलता है, तो ये पीडी-दर-पीडी, परमपरागत रूप से पीडी-दर-पीडी ट्र उस नियम होते हैं, जो लिखे नहीं होते हैं, जैसे आपके घर में भी बहुत सारे नियम होते हैं, यह हो गया रूड़ी, जो कहीं लिखा हुआ नहीं, ऐसी बहुत सारी चीज़े हैं, जैसे intercast marriage, हमारे समाज में एक विवस्था बनी की लोग intercast marriage नहीं कर सकते, सगोत्रिय विवा नहीं कर सकते, कहीं लिखा हुआ नहीं है, सगोत्रिय विवा निशिद है कहां लिखा हुआ है, कहीं नहीं लिखा हुआ है यह रूडियों से डेवलप हुआ कि एक ही गोतर में विवानी होना चाहिए या आज इंटरकास्ट मेरेज हो रहा है ना पहले क्या विवस्ता थी कि दूसरे से शादी नहीं कर सकते दूसरी जात में करेंगे तो आपको उसकी सजा मिलेगी और इस त अध्यम से इनका पूरा सासन प्रशासन संचालीत हो रहा था लेकिन जब अंग्रेज आये तो अंग्रेज चुकि यूरोप से आये थे उनके यहां की एक व्यवस्ता थी कि यूरोप में जो भी टीजे संचालीत होती तो लिखित रूप में हो रही थी कानून बनाए जाते एक प्रोसेस था, उन्होंने यहां भी कानून बनाना शूरी किया, तो धीरे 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 यहां पर कानून बनाने लेगे, तो क्या हुआ कि यह जो कस्तमरी लौ था, जो जनजातियों का अपना लौ था, इसकी जगह पे, तो यहां पर हम लोग क्या बात कर रहे हैं कि जनजात जरूरत नहीं है जो लॉजिक पराधारित है या जो उनकी जरूरत के हिसाब से बनाए जा रहे हैं आप खुद बताइए आपके घर में परंपरा से एक नियम बना हुआ है कि इंटर कास्ट मेरेज नहीं करना है जैसे खाब पंचायत में जैसे पंजाब में कई जगों पे और और वहां सरकार में कानून बनाए कि नहीं इंटर कास्ट मेरेज लिगल है और खाब पंचायत क्या बोल रही है इंटर कास्ट मेरेज इलिगल है तो आपस में क्लैश होगा कि नहीं होगा लडाई होने लएगा ना सरकार से ही लडाई होने लएगा जैसे ही सरकार कुछ ऐसे कानून आपके लिए बनाती है जो आपकी परंपराओं में, आपकी धारविक विशेष्टाओं में, आपकी रूडियों में हस्तचेप करते हैं, तो आप तुरंद क्या करते हैं, उसके खिलाफ में जाके खड़े हो जाते हैं, राइट, भारत में था कि सती पृथा रहेगा, रती पृथा को जब हटाया गया, खुब लोगों ने विद्रो किया, खुब विरोध किया इसका सरकार का, कि ने यह नहीं हो सकता है, यह हमारी परंपरा का हिस्सा है, यह तो हम पाप के भागेदार हो जाएंगे, नरक में चले जाएंगे, जब सरकार ने विद्वा-पुन इसी विरोधा भास को रोकने के लिए यहां पर विद्रो शुरू है, तो विद्रो के कई और भी कारण है, यह एक कारण है, यह विरोधा भास एक कारण है, आगे जब आप विद्रो देखेंगे, इसे कनेक्ट करेंगे, तो और भी बहुत सारे कारण है, अब हम लोग इधर कार है और यहां पर एक रहीत है रहीत का माने किसान सिंपल सभासा में समझनी जबर का माने किसान आप किसान को पहले क्याए कर ना था कि relating देना होता मुगल सामराज्जी को मुगलों ने वही लगान वसुलनें की व्यन्हेगे दे दी और फिर जो मुगल समराथ होते थे, उनको उसका हिस्तेदारी दे देता था और कुछ अपने पास रख लेता था, यही व्यवस्ता चल देगी, अंग्रेजों ने एक नई व्यवस्ता लागू की, क्योंकि अंग्रेजों ने 1773 में regulating act पारित किया, और यहां का सासन अपने हाथ मिलेना और करीद करीद 1773 के बाद कौन सा एक्ट आया, 1773 के बाद, पिट्स इंडिया, 1784 के एक्ट के बाद, लगबग अंग्रेजों का यहां प्रभुत्व स्थाफित हो गया, शासन के उनकी पकड़ मजबूत हो गई, और जैसे ही पकड़ मजबूत ही, उन्होंने यहां की अंग्रेजी शाशक होगे एक तरीके से, अंग्रेजों ने यहां पे व्यवस्ता बनाई जमिंदारी व्यवस्ता और आपने पड़ा है, कि जब जमिंदारी व्यवस्ता यहां पे बनी, इनको कुछ लगान यहां से देना था, यहां से लेना था, तो यह लगान क्या बढ़ जहारखंड का जो छेत्र है, यह पूरा हम बना लेते हैं, मान लिजे कि यह पूरा बिहार का छेत्र है, ऐसा पूरा बिहार का छेत्र है, और बिहार का ये वला हिस्सा क्या है, यह हिस्सा कटके जहारखंड बना, जहारखंड और बिहार में कुछ मामलों पर differences था, अंतर था, जहारखंड के जो छीर-चेत्रिय राजवंस थे इत्धिसरा जोर्च पूर्फ म सरकारी तौर पर देखेंगा तो विहार बंगाल का हिस्सा था और जहारखंड पिहार का हिस्सा था यहां पर जो छेत्रिय राजवन्स था वो जहारखंड के हिससे को जो वर्तमान जहारखंड है, जहारखंड के हिस्से को बिहार से स्वतंत्र मानते थे, यह एक बात लिखे, कि यहां के हिस्से को बिहार से स्वतंत्र मानते थे, अलग मानते थे, इसके तीन बड़े-बड़े कारण थे यहां के लोग अपने आपको बिहार से क्यों अलग मानते थे अगर इसका कारण हमको देखना है तो इसके तीन बड़े कारण मिलेंगे पहला कारण क्या मिलेगा कि यहां जो छेत्रिय राजवन्स है वो मुगलों के आने के पहले से भी दिमान है और स्वतंत्र रूप से कारण कर रहा है तो पहला कारण लिखे कि मुगलों के पुर्व से छेत्रिय राजवन्स रिजनल डिनेस्टी एग्जिस्ट अर्लियर फ्राम मुगल एरा मुगल एरा के पुर्व से earlier from Mughal era, regional dynasty, regional dynasty existed earlier from Mughal era, Mughalوں के आने के पहले से ही आप regional dynasty था, अब बताइए जो Mughal के आने के पहले से स्वतनतर रूप से शासन कर रहा है, अब Mughal आके कहेंगे कि भाई हमारा बिहार में सासन तुम्हारा हिसा हो तो मानिएगा आप, आप क्या बोलिएगा, कि हम तुम्हारे आने के पहले से यहाँ सासन कर रहे है, तुम्हारे आने के बाद मेरा शासन सुरू नहीं हुआ है, तुम कौन होते है बोलने वाले, राइट, आपकी जमीन है आपने खरीदी है, आपके बाद कोई दूसरा आद्मी जमीन खरदा, हो कह रहा है कि तुम जो खरदो इसमें मेरा भी हिस्सा आई यह वाला, आप कहीएगा तुम से पहले खरिद के रखे हैं भाई, तुमारे बाद खरिदे तब तुम दावा कर सकते थी कि मेरी जमीन पर हम बोल सकते हैं कि तुम मेरी जमीन पर कब जाती है, तुम नहीं बोल सकते हैं, यह एक कारण था, दूसरा, मुगल कई बार इस छेतर के लोगों को दबाने के लिए आकरवन करते थे, तो यहां के लोग क्या करते थे थे, टेंपरोरी उनको कर दे देते किते हैं टैक्स लो और काम खतम करो जैसी मुगल गया फिर विद्रोस रूख फिर मुग जैसी मुगल आए यहां पर दबाना शुरू किया तो बोल देते हैं हम तुम्हारे यह धीन है कर ले लो जैसी मुगल हमेस्था थूड़ी हम मुगल बैठे रहेंगे वो अपना काम कर देते थे अर्स्थाई रुप से कर देते थे जब इन पर हमला होता था देप्पेर टैक्स टो मुगल in the condition of invasion जब मुगल इन्वेड करते थे, कबजा करते थे तब ही उनको टैक्स देते थे तो फिर ये भी निस्चिन थे कि हम तो स्वतंत रहें कि जब वो आते हैं तो कर देते हैं काम खतम और तीसरा एक बहुत बड़ा कारण था कि इस छेतर की जो भौगलिक परिस्थितियां थी वो बिहार से बिलकुल अलग थी बिहार आप जानते हैं पूरा बिहार का छेतर मैदानी है बिहार का छेतर जो है वो गंगा नदी के द्वारा लाए गया वो सादों से निर्मित हुआ है और जहारखन का छेतर पठारी था यह प्राइदीपिय पठार का भाग है उबर खाबर है जंगल बहुत अधीक था तो लिख लिजे कि जहारखन का छेतर भौगलिक रूप से बिहार से अलग था जोग्राफिकल फीचर्स अप जहारखन वाज डिफर फ्रम बिहार डिफर फ्रम बिहार कोई दिक्कत नहीं है तो यह तो हो गया कि यहां के लोग अपने आपको बिहार से अलग मानते थे वो मानते ही नहीं थे कि हम बिहार वाले हैं बिहार से कोई लेना देना नहीं लेकिन यहां का जो सासन चल रहा था इनके सासन चलाने के लिए जिन नियमों का इस्तिमाल किया जारा था मूल रूप से क्या थे वो? रूडी जन्नी विधी इनके अपनी विधी थी जिसका दूसरों से कोई लेना देना नहीं है लेकिन आप जानते हैं कि जैसे मालीजे जहारखन राज्य है जारखन ने हर चीज के लिए अपने कानून बनाए या मालीजे कोई नया राज्य बना वो हर चीज के लिए अपना कोई सिस्टम बना रहा है या मालीजे आपका घर है आप अपने घर में एकदम अपनी हिसाब से बेवस्ता रखे वे लेकिन थोड़ा बहुत तो अगल बगल का प्रभाव पढ़ेगा थोड़ा उससे देख के आएंगे तो कहेंगे नि ये वला बढ़िया है ये वला लागू हम अपने यहां कर सकते या सब कुछ अलगी रहेगा थोड़ा बहुत तो रहेगा निए आसपास का थोड़ा तो प्रभाव पढ़ता ही है आप आज जहां कहीं भी रहते हैं आपके पहनावे औरहवे में खान पान में थोड़ा बहुत तो आसपास के स्टेट का आसपास के छित्र का कोई मिठा ये ऐसी हो सकती है लेकिन आसपास के प्रभाव सुरूप राची में भी मिलने लगता है। धुसका राची के विशेश्ता है। वहाँ भी मिलता है लोग यहाँ से सीख़्ेएं वहाँ चलेगी। तो ऐसे ही हमारे यहाँ के छेत्रे के आसपास जो शासन विवस्ता थी। चेत्रिय राजवन्स के दौरान, वो मुगल सासन विवस्ता थी, तो चेत्रिय राजवन्स, राजवन्सों का सासन मूल रूप से तो रूडी जन ने विदियो, कस्टमरी लौपर बेस था, लेकिन थोड़ा प्रभाव तो मुगलों वाला भी रहेगा न, तो लिख लिए शास में, मुगलों, क्योंकि इसमेह तक अंग्रेजों का कोई लेना देना है, अंग्रेज आये भी नहीं, तो मुगलों का थोड़ा प्रभाव था, AM, कोई दिक्कत नहीं, आब दिखें, अंग्रेजों को एक बात पता है, अब धीरे-धीरे अंग्रेज आ गया, तीछे आपने देखा, 1765 में दिवानी अधिकार मिल गया, मालगोजारी विवस्था लाग हो गई बिहार में, जब बिहार में लाग होई तो जहारखन में भी होई, यदिपी जहारखन के लोग क्या मानते थे, कि हम नहीं म खेतर में अंग्रेजों ने सबसे पहले मालगुजारी विवस्था लाग होई किवही मालगुजारी विवस्था जो बिहार और बंगाल के छेतर में लागोज़ था, यदिपी अंग्रेजों को यह पता था, कि जहारखन से यादा revenue collect नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्योंकि जहारखंड में बिहार क्योंकि उसमें revenue collection का source क्या था बताईए किसान, क्रिसी खेती करेगा तब ही न लगान देगा खेती नहीं करेगा तो कैसे लगान देगा और खेती करने के लिए जहारखन की परिस्थिति आ ना तो जीयो, उसका जो फिजियोग्राफी है उसके कारन बहुत favorable भी नहीं था और यहां का जो उबर खाबड सरचना उसके कारन भी नहीं था यहां पे उस तरह का मिट्टी नहीं था。 अमाम जो परिस्थितियां यहां थी, जंगल बहुत ज़्यादा था, तो खेती करने के लिए उप्योग नहीं था, तो मालगुजारी के लिए बंगाल और बिहार का इरिया तो ज़्यादा उप्योग था, कि वहां से आप ज़्यादा निकाल सकते हैं, जार्खंड से नहीं नि माल गुजारी का माल गुजारी का क्या बोलेंगे स्कोप को माल गुजारी की संभावना संभावना अधीक नहीं थी अधीक नहीं थी फिर भी अंग्रेजों ने इस छेत्र में इसे लागू किया although tax collection tax collection was not was not supposed to proper but Britishers implement this in this area तो अंग्रेजों ने क्या किया यहां माल गुजारी विवस्था इसके बावजूद लागू किया जबकि यहां पर tax collection की बहुत संभावना नहीं थी इससे दो चीजे समझना पहला कि जैसे ही यहां माल गुजारी विवस्था अंग्रेजों ने लागू किया तो यह लोग क्या करेंगे स्विकार करेंगे कि विरोध करेंगे यह मुगलों को तो स्विकार नहीं कर रहे थे यह नया नया चार दिन काया हुआ को कौन स्विकार करेगा नहीं करेगा तो इससे क्या हुआ छेत्रिया राजाओं से छेत्रिय राजवन से अंग्रेजों का संगर्ष हुआ, एस्ट्रगल, ब्रिटिस एस्ट्रगल विथ रिजनल डिनास्टी, एक बात तो यह हो गया, संगर्ष हुआ, कोई दिकत नहीं इसमें, लेकिन आपको यह बात भी सोचना चाहिए, जब अंग्रेजों को यहां से मालगुजारी की बहुत ज़्यादा संभावना नहीं थी, तो अंग्रेजों को क्या जोड़ा था संगर्ष करके मालगुजारी लागू करने का, भै नहीं करते, भै जिस छेत्रे से हमको लाभ नहीं हो रहा है, हमको पता है कि वह आपको effort लगान तो ज्यादा result मिलेगा, तो वहां क्यों अपना दिमाग लगाएंगे, फिर भी अंग्रेजों नहीं लागू किया, तो निशीत रुप से अंग्रेजों का कुछ वेस्टेड इंट्रेस्ट होगा न, तो अंग्रेजों का क्या इंट्रेस्ट था, आप लिख लिजे, अंग्र इंट्रेजों की, अभीरुची का कारण, एरीजन फोर ब्रिटेसस इंट्रेस्ट, ब्रिटेसस क्यों चाहते थे, तो दो-तीन बाते बहुत जरूरी है, यहां पर समझना, पहला ये कि देखे, कोई भी वेक्ति जब कहीं पर शाषन करता है, तो उसके मन में सामाने सा एक भा होता है, कि शाषक हैं, तो हर जगा मेरा प्रभूत्व होना चाहिए, वो एक सेप्थी नहीं कर पाता है, कि हम साषक हैं और कोई वेक्ति हमारे अंडर में ना हो, मेरी बात समझ पा रहे हैं, तो एक तो ये भावना थी, तो लिखे, यह पहला, शाषक की भावना, शाषक का भाव, फिलिंग आफ, सा क्या बुलेंगे शाषक को, रूलर, रूल कर रहे हैं, तो एक ये भाव था उनके मन में, कि भी जब रूल करी रहे हैं, तो जंगल के जिव जनतु भी हमारे कंट्रोल में रहें, पिड़ पौदा भी हमारा धिनतस्वी कारिटर, कोई भी चाहता है आप ही कुछ DC बना दिया जाएगा, SDO बन जाएगा, बिडियो बन जाएगा, और कोई आके बोलेगा, नहीं मनेंगे बात तो कहीगा, कि पैचानते हो कौन है हम, इसी जीले में घर है नहीं, तुम्हारा मालिक हैं यहां के हम, समाने तो रुपैसा ही भाव होता है, तो वह दूसरा जो बहुत महतुपुन कारण था, अंग्रेजों का हमेशा आप जानते है, मराठों से, वीनमीर कासिम से, इन लोगों से संघर्ष होता था, और अंग्रेजों को अगर संघर्ष करना है, अगर आप थोड़ा सा मैप पे लोकेशन देखेंगे, तो आपको यह बात सम में आएगी, अंग्रेजों को जब भी संघर्ष करना है, तो चुकि यह बंगाल है, मेन अंग्रेजों का सेंटर यहाँ है, इधर मराठे है, अगर अंग्रेजों को इन से संघर्ष करना है, तो इस छेतर में होके जाना पड़ेगा, यहीं पे है जार्खन का इरिया, तो इन को जाने के लिए मार्क चाहिए था अगर इनको मीर कासिम से संगर्स करना है मराठों के विरुद अभियां के लिए सुगम मार्क कियाब शकता मराठों और मीर कासिम के विरुद्ध अभियान के लिए सुगम मार क्या दो सकता need of proper route for for क्या बुलेंगे अभियान को campaign against operation जो भी लिख लिए against मराठा जन मीर कासिम मराठों और मीर कासिम के विरुद्ध विरुद्ध अभियान के लिए सुगम मार्ग की आवश्यक्ता एक तो यह हो गया आप जानते हैं इस जमाने में बनारस एक बहुत बड़ा center था व्यापार का अगर अंग्रेजों को व्यापार करना था तो उनके लिए बहुत important center व्यापार से ही पैसा कमा सकते थे एक बड़ा source था तो बिना इस चेतर में हुए तो नहीं जा सकते किदर इधर घून के जाएगा आज देख रहे हैं आज आप अगर पूरे दुनिया का जियो politics देखे तो जो red sea है वहाँ पे खुब संगर्स चल रहा है ना हो जा रहा है उसको loot ले रहे हैं उस पे हमला हो जा रहा है अभी भारत को बहुत बड़ी चुनोती आ गई है आप देखेगा तो भारत को अफरिका के इधर से होके व्यापार करने के लिए जाना पड़ रहा है कितना costing बढ़ गया हमारा बहुत जादा costing बढ़ गया तो ऐसे ही अगर इधर से जाते तो costing खूब होती तमाम दूसरे लोगों से संगर्स करना पड़ता परिशानियां होती तो इनके लिए बहुत आसान था कि यहां से सीधा बनारस पहुंच तो लिख लिए बनारस बनारस से व्यापार हे तू मार्ग की आवशक्ता नीड ओफ रूट फोर ट्रेड विथ बनारस बनारस के साथ व्यापार हे तू मार्ग की आवशक्ता बनारस से मार्ग हे तू व्यापार हे तू मार्ग की आवशक्ता यह दूसरा कारण हो गया और तीसरा एक तीन कारण हो गया, चौथा एक बहुत महतुपन कारण था, देखे बिहार का ये जो हिस्सा है, तो ये जंगल है पूरा, ये छेतर क्या है, जंगल है, और मुल रूप से जमिनदार कहा है, जमिनदार सब बिहार में है, तो इधर वाले जो जमिनदार हैं, ये पिए भार अंग्रेजों की मुखालफत कर देते थे खिलाफत कर देते थे professor Amisen ऑसे समांग्रा बुलते थे नहीं देनगे तो अंग्रेज बोलते थे कि नहीं दोंगे तो में जमेंदारी नहीं है तो इनको खोजना बड़ा मुश्किल है उनके लिए तो आप लिख लिजे कि अंग्रेजों के विरुद्ध अंग्रेजों के विरुद्ध या अंग्रेजों से बगावत करने वाले ऐसे लिख लिजे अंग्रेजों से बगावत करने वाले दक्षिनी बिहार के दक्ष इस क्या बोलेंगे छिपने का स्थान के लिए अगरेजों से बचने के लिए इस छेत्र में आ जाते थे तो अंगरेजों के लिए जरूरी था कि यहां अधिकार बना के रखें ताकि हमारे ही लोग रहें जमिंदार जब आएं तो तुरंत पकड़ लें इसके लिए अंगरेजों को इस छेत्र में अधिकार के आवशक्ता थी इसलिए अंगरेजों को इस छेत्र में नियंत्रण के आवशक्ता थी ठिक तो अब आपको यहां से मोटा मोटी क्या समझ में आया यहां से दो तीन बाते हम लोगों को क्लियर हुई पहली बात यह क्लियर हुई कि इस छेत्र में स्वतंत्र रूप से शासन करने वाले छेत्री राजवन से क्लियर कोई कंट्यूजन नहीं है यहां पे सासन विवस्था में कस्तमरी लौ और थोड़ा मुगल प्रवाव था लेकिन वो सब स्वतंत्र था उसमें किसी का दबाव या किसी का प्रेसर किसी का नियंत्रन नहीं था स्वतंत्र रूप से सासन चल दा था लेकिन इसी बीच यह लगान वसूलने का एक एरिया तो बिहार था ही, धारखन भी एक एरिया हो गया, अंग्रेज तो बोले थे कि इधर से भी लगान वसूल के दो, तो अंग्रेज इधर लगान वसूलने आए, तो जब अंग्रेज इस छेत्रे के लोगों से लगान वसूलने आए, तो यहां के ल जमिंदारों को जब जमिंदारी थी तो जमिंदार जो है लगान वसूलने के लिए इस चेतर में अपना प्रभाव बढ़ाने लगे तो अंग्रेजों का किस किस रूप में प्रभाव बढ़ा उसको हम लोग देखते हैं तो आप एक छोटा साइटिंग दीजिए अंग्रेजो का अंग्रेजों का मेरी बात समझ में आ रही है बहुत मुश्किल लग रहा है जारखन में केवल कहानी है समझ देना है किस किस रूप में हस्तचेप बढ़ा पहला हस्तचेप लिखे राजनैतिक क्योंकि यहां नियंत्रन जो कर रहे थे वह राजनैतिक रूप से करना चाह अंग्रेजों का हस्तचेप केवल राजनीती सतक्सिमित नहीं था अंग्रेजों ने यहां के जनजातिय समाज के संस्कृति में उनके धार्मिक विवस्था में उनके रहन सहन में भी हस्तचेप करना शुरू किया तो दूसरा लिखे धर्म और संस्कृति में हस्तचेप मालीजी किसी व्यक्ति को डेली सुबह सुबह उठके और पूजा करने के आदत है मंदिर जाने की या मस्ज़िद जाने की गुरुदवारा जाने की चल जब एकदम उसका रूटीन है, कि सुबह उठता है, साथ बजे तयार होता है और जाता है, और जब वो निकला घर से, क्योंकि उसका हर दिन का रूटीन है, और जब जा रहा है, तो रास्ते में एक आदमी मिला, और उसने का कि भई, मेरा ये वला काम है कर दो, और उसका आ तुमाने तौर पर, तुमाने जिसको आठ वे जाना, बीच में उसको किसी परीचित ने रोग दिया, और कहा कि तुमान जो पूजा दस बजे के बात करना, वो क्या करेगा बताईए, वो कहा कि मार डालेंगे तुमको पहले यहां, पूजा करके आना, धार्मिक मामलों में, सांस्क्रितिक मामलों में, कोई भी सचे बरदास, यह बहुत बड़ी एक बात थी, यह आपने लिख दिया, यह तो हुआ ही, तीसरा इन लोगों ने क्या किया, जो यहां के जनजातिय समुदाय के लोग थे, उनकी आजीवी का मौलिक रुप से वन पर आधारी थी, आप जा लेकिन उसके पहले बहुत सारे नियम बनाया गया, वन पर कितना अधिकार होगा, कई हिस्सों में आप आज जो सुनते हैं, नैशनल पार्क, नैशनल पार्क जो बनाया गया, वो किसके लिए बनाया गया, जियो जनतु को संरक्षित करने के लिए, हम जोगरफी में यही उसको seal कर दिया अंग्रेजों ने, कि जनजाती से बाहर नहीं निकल पाएं, इसी के अंदर रहें, क्यों? क्योंकि जनजाती ये लडाकू होते थे, अंग्रेजों के खिलाप सीना तान के खड़ जाते, बात नहीं मानते थे, कि तो मार डालो, मार डालो, लेकिन विरोध करेंगे तो करेंगे, तो इसके लिए उनको एक दाइरे में बंद करने के विवस्था लाई गई, तो इस तरह से अंग्रेजों ने कई ऐसे उपाए किये, जिससे जनजातीयों का वनों पे अधिकार कमतर होता चले गए, तो लिखे, वनों पर जनजातीयों नियंत्रण में कमी, वनों पर जनजातीयों नियंत्रण में कमी, पंट्रोल ऑब ट्राइबल्स ऑन फॉरेस्ट वाज डिक्रीजड, उनके अधिकार को कम किया, लोग पुछरे कितने क्लास में होगा C&T, C&T, SPT मिला के 5-6 क्लास तो लग जाएगा, आज तो हम प्रिष्ट वोम ही पढ़ा रहे हैं, बढ़ हम आगे जाके एक दो दिन के बाद थोड़ी लंबी क्लास भी ले लेंगे, ताकि जल्दी खतम हो जाएगा, देखे, टर्मिनोलोजी तक की क्लास में ही जादा मुश्किल है, उसके बाद 19 चैप्तर और 271 धारा पढ़ाने में 2-3-4 क्लास लेगा, मैक्सिमम चार क्लास, खतम हो जाएगा, क्योंकि आप 50-60 परसेंट चीज़ इदर समझ चुके होगे, इदर वाला बहुत इंपॉर्टन, यहां तक बात समझ में आगे, इसके बाद क्या हुआ, कि इस छेतर में आप जानते हैं कि इसाईयत का परचार परशार शुरू हुआ, उससे भी जो जन जाती है, आप जानते हैं, कई सारे ऐसे हमारे यहां विद्रोही हुए, जो शुरू में इसाई बन गए, बाद में उनको पता चला है कि हम तो ठगे गए भाई, यह तो उनको बेवकूब बना के इसाई बना लिया, बाद में वो जाके बिरसा मुंडा भी इसाई धर्म अपना लिये थे, पड़ा होगा आपने, बाद में उनको ने कहा कि लोग बेवकूब बना रहा है, और बाद में वो फिर से अपने वापिस मूल धर्म में लोट गया, सुना है ना आपने, उनको बिरसाई पंथ के अस्तापना की बाद में, सुना होगा, तो आप लिखें कि इसाई धर्म का परचार परशार और हस्ताचेप, यह अंग्रेजों से जुड़ा हुआ, जो है एक्टिविटी हो गया, इसाई धर्म के प्रचार प्रशार वह हस्तचेप यह तो अंग्रेजों का यहां कैसे कैसे हस्तचेप बड़ा ये एक कारण हो गया ठीक अच्छा आपने से किसी को पता है क्योंकि मैंने देखा नहीं है जो फॉर्म भरा रहा है उसमें नोटिफिकेशन में एडिट करने का नोटिफिकेशन में ही रहता है अगर नोटिफिकेशन में नहीं दिया तो होसकता एडिट करने का ऑप्शन ना भी दे जैसे यूपीस ही नहीं देता है एडिट करने का ऑप्शन गलत फॉर्म भरा गया तो भरा गया दूसरा फॉर्म भरी है तो किसी ने पूछा है कि एडि बनाईए, दूसरा मोबाईल नमबर लगाईए और फॉर्म बर दीजिए. अच्छा आधार भी मांग रहा है? अधार मेंडेटरी है? अगर आधार आधार आप्सनल होगा, तो आधार से फिर कोई परिशानी नहीं होगी. फोन नमबर और इमेल मेंडेटरी होगा, आप फोन न परिशानी नहीं के रिया है, और इसकी वज़ह से किसी का फॉर्म रिजेक्ट नहीं हो सकता, मैं आपको बता दे रहा हूं, कोई अगर आपको बोलता है, कि दुबार फोर्म बर वर्द अगर नंबर और वो चेंज कर दिया किसी वज़े से दुबारा बदा तो उसका फॉर्म रेजेक्ट नहीं होगा इसलिए कभी फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा समझ मैं है हाँ आप वही फोन नंबर और वही मिल डालेंगे तो अक्सेप्टी नहीं करेगा क्योंकि वो मैच करा देगा कि अल्डेडी एक्जिस्ट कर रहा है तो फॉर्म मोबाइल नंबर और इमेल चेंज कर दिये हम लोगों ने कई बार यूपीएसी में ऐसा किया है कि गल लिया जाए और बाद में जाके गलती निकाले जाए और रिजेक्शन हो तो आप तो फंस दाएंगे सेलेक्शन होने के बाड़ी तो यह थोड़ा ध्यान है तो वही ध्यान रखना है कि दोनों में से किसमें अब एक्जाम दे तो पता करना पड़ेगा कि सही वाला कौन है य जमिंदारों का हस्त अच्छेप लिखे आखिर आपको पता है कि जनजातियों के विद्रों का कारण क्या रहा अंग्रेजों के प्रती नफरत और जमिंदारों के प्रती भी नफरत केवल अंग्रेजों के विरुद अभ्यान नहीं था यह जमिंदारों के विरुद उनकी जमीन दो पर चैसरा घख़्य करें यूज माल गुजारी का तरह कर दो इसे श्वचन कर रहे कि अब कि माल गुजारी नहीं ले रहे थे जो लोग समय से माल गुजारी नहीं दे पाए कंम आल गुजारी दिया उनकी जमीन हडप लिए, या मान लिजे कोई ऐसा, मेरी बात सुनिये दर बातचितने ध्यान देजे, या मान लिजे, हलो, पीछे, या मान लिजे, कोई ऐसी जमीन है, जो किसी जमीनदार को पसंद आ गया, तो तो उसको अपनी मिलकियत समझ लेता था, वो किसी ने किसी तरीके से उ जमीनों पर कबजा, बरदास्त करिएगा ये सब, उपर से जो यहां के जनजातिय समुदाय के लोग थे, वो आर्थिक रूप से संपन्न थे या गरीब थे, अब आप उनसे माल गुजारी बहुत वसुलिएगा, आप उनकी जमीने हडपिएगा, तो और गरीब हो गये, और गरीब हो गये, तो उनको अपनी सामानी जरूरतों को पूरा करने के लिए पैसों की कमी पढ़ने लेगी, तो इन लोगों ने फिर रास्ता अपनाया के सूध पर पैसा लेना, और इसमें नहित शोषण, और जानते हैं कि सूध पर पैसे में खूब एक्स्प्लाइटेशन होता था, आपने पढ़ाई है, आपने मैंने पहले भी कहा कि आप अगर गोदान पढ़ेंगे, आपको पता चलेगा, आप मदर इंडिया मूवी देखेंगे तो थोड़ा पता, कई चीज़ों, कई जगों पर हमारे समाज की जहला के उसको रिप्रेजेंट किया गया, तो सूध पर पैसा और उसे सोसन, नेक्स लिखें, नेक्स लिखें, जमिंदारों ने एक और गड़बड किया, क्या किया जमिंदारों ने, जो यहां के आप सुना होगा आपने, कि कई सारे ऐसे आंदुलन तो लिख लिजी, कि घर की अस्मिता पर प्रहार, इज्जत पर प्रहार, यह बड़ा कानदा आपने सुना होगा, सिंगरायमान की, गटना सुनी होगी न, तो उसमें भी इस तरह की गटना होगी, तो यह जमिंदारों का एक समान है, देखें जो जमिंदार थे, हमारे यहां आप अगर देखेंगे, आप बहुत बार सुनते होंगे, सदान, मुलवासी, आदिवासी, दीकु, पुछा जाता है, दीकु शब्द कि इसके लिए इस्तिमाल कियागे, जारखन में पुछा गया तो यह सब शब्द सुनते होंगे, जारखन में रहने वाले जो लोग थे, तो जारखन में जारखन में जो रह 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 लोग, उनकी कई कैटेगरी थी, तो एक तो ऐसे लोग थे जो जारखन के ही थे, जिनको हम जारखन का निवासी बोलते हैं, जो जारखन के निवासी थे, आज भी है न ये चीज, और दूसरे थे जो बाहरी लोग थे, बाहरी, जो तो निवासी नहीं थे, आप में से भी कुछ लोग हो सकते हैं, जो बाहर से आए हूँ, जारकन में तो बहुत लोग है ना, उसको लेके भी एक बात यहां पर उठती रहती है, ठीक है, उसके अपना-पना विचार हो सकता है, बट हम लोगों को एक्जाम के पांट हो, उससे को निवासी हैं, वो दो प्रकार के हैं, एक ऐसे हैं, जो जन जाती हैं, जो आदी काल से आ रहे हैं, जन जाती तो सरकार ने दर जा दिया, मौलिक रुपसे इनको क्या बोलते हैं, आदी वासी, वन वासी, गिरी जन, पहाड वासी, इस तरह के शब्द का इस्तेमाल किया जाता तो सदान को नहीं ये क्लियर हो गया और वैसे लोग जो बाहर से आए जहारखन में उनको कहा गया दीकू दीकू और दीकूँ के विरुद्ध भी यहां पर विद्रो रहा थेक तो यहां के जनजातिय विद्रोहों का एक कारण अंग्रेजों का हास्त थे दूसरा कारण दमिंदारों का हास्त चेक और तीतरा दमिंदारों से इतर भी कुछ लोग थे दीकूँ समुदाय के बाहरी लोग उनको तीसरा लिख लिए एक और लिखे वही जमिंदार आएंगे जमिंदारों के माधियम से रेविन्यू क्रीट हो रहा है तो जमिंदार अके लिए नहीं लिए यहां बहुत opportunity है यहां पैसा कमाने का उसर है तो ऐसे कुछ और आप लिख लिजी कि दीकूओं का दीकूओं का हस्तच्छे यह सब background बन रहा है सेंटे एक्ट का अभी हम लोगों को जो सेंटे नाम की सबजी बनानी है उसका मसाला तयार कर रहे हैं लोग जिसको मसाला का घ्यान नी हो सबजी नहीं बना सकता है तो मैंने एक बार बताया थे कि मैंने मैगी कैसे बना के खाई यह मैं जब दिल्ली गया पहली शुरुवात में तो दिल्ली में रहने लगा तो मेरा रूम पार्टनर समाने तौर पे नया नहीं आम लोग एक व्यक्ति थ शार्टनर फोड़ें तो ए फोर्चा चिपका देते हैं दुकान दुकान पे यख़िवे मेरे रूम पर प्रचा बन सकते हैं इतना किराया इतना आपको देना पड़ेगा तो वैसे ही कोई व्यक्ति मिला, फोन किया, परिचय हो गया, पार्टनर बन गया, तो खाना वही बनाते थे, अच्छा परिचय हो गया, वो सरकारी टीचर बन गया, तो खाना वही बनाते थे, भाई साब, मुझे आता नहीं था, खाना बनाना, वही बनाते थे, थोड़ा छोटा मेरे पास सब को फोन किया, फोन था छोटा मेरे पास, मैंने अपने सिस्टर को फोन किया, मेरी मामी कोई फोन नहीं उठाया, मसलब उस दिन ऐसा हो गया कि इस्वर भी हम से नाराज था, तो मसाला बनाने का अगर ग्यान नहीं तो सब्जी फीका बन जाएगा ना, तो आपको यह तो जानना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ तक की बात आपको समझ में आ रही है, आप देखी, इनका जो सोसन था, यह सब मिलके क्या कर रहे थे, सब मिलके यहाँ के आदिवासी समुदाय के लोगों का, आदिवासीयों का जम के सोसन कर रहे थे, पॉलिटिकल एक्स्प्लाइटेशन भी हो रहा था, इकोनॉमिक एक्स्प्लाइटेशन भी हो रहा था, रिलीजियस एक्स्प्लाइटेशन भी हो रहा था, उनके घर पे भी हमला बोल रहा थे, आप देखी रहें, तो क्या करेगा कोई आदमी बताई, कितना बरदास्त करेगा एक सीमा है न बरदास्त करने की कोई वक्ति आपको एक तरीके से परसान करे economic loss करे आपको एक चलो ठीक है यार कोई बात नहीं है political loss करे कईएगा ठीक है अब लोग जो है धार्मिक मामलों में घर के बहु बेटियों पे महिलाओं पे लोग जो है हाट डाले तब लोगों का सबर काबान टूप गया तब जनजातियों ने क्या किया तब यहाँ पे क्या शुरू हुआ जनजातिय विद्रो इसी के परिणाम सरूप क्या हुआ यहाँ से आप एक बात और समझगे कि जनजातिय विद्रो की हुआ यह भी clear होगे आपको तब जनजातिय विद्रो शुरू हुआ जो यहाँ के जनजातिय समुदाय के लोग थे जिनकी भूमी अपनी थी जो यहाँ के रईयत थे, किसान थे उनका और जमिंदार या अंगरेजों के बीच जो यहाँ के रईयतों का अदिवासियों का जो जमीन से related सम्मन्ध था, वो बहुत अच्छा था या बहुत खराब हो चुका था, सम्मन्ध अच्छे नहीं थे, जमीन को लेके उनकी नजर कुछ और थी, जनजाती कुछ और चाहते थे, वो कुछ और चाहते थे, जनजाती चाहते थे, टैक्स कम लगे, हमारी जमीने सुर लिए दू ठाखी लिए laquelle फिए ऐसे लिखे चे रो विद्रो चुवार विद्रो घटावाइल विद्रोतमाल विद्रो सबनाम सुना है ना आने हो विद्रो मुन्डा विद्रो संथाल विद्रो आप भाम विद्रो यर मेरा पड़ते ही यह ठीक, स्वाँजम्याया आप बहुत ताकतवर आदमी हैं, सुनी मेरी बात इधर ध्यान से, आप किसी जीले के DM बन गया है, मा लिजिए बीडियो बने प्रोमोसनों के DM, बहुत ताकतवर आदमी हैं, आप जी जीले में हैं, वहां के जो पहले से रहने वाले लोग हैं, उनके उपर आपने खुब सारात्य चार किया, उनको आपने खुब शोषन किया, उनको खुब परिशान किया, तो आपके एगेंज़ा के रिवॉल्ट करेंगे, तो आपका एक्जिस्टेंस खत्रे में आएगा कि नहीं आएगा, आप क्या कर लिजेगा, ताकती रखके, सब आपस मे अपके, पकढ़ के पूट देंगे आपको, careless क्या कर अपकी जगों प आ जानते हैं, कि अधिकारी ओं को पकढ़ के पिट दिया जाता है, बांगे आपने बंद कर देते है, बढ़िया ज्यता है, चरिक रूम बंद कर देते, ते बियहार में कर देते पंसथ कर देते हैं लोग यह राची में रते थे मैं इंटर में पढ़ता था यहां तो पुछ फ्रेंड्स रते थे राची इनवर्सेटी देख रहे न आप जो अभी सामा प्रशाद मुखर जी हो गया इसे बगल में हॉस्टल्स बनें पीजी उजी ऑस्टल मेरे फ्रेंड्स रते थे लाइट कट गया तो बिजली ऑफिस को फोन किया गया तो उदर से जो बिजली ऑफिस का एक्जिकुटिव इंजीनियर था उसमें थोड़ा सा टैश में बात कर दिया यह लोग आप 10 लोग गया और उठा के लिए अवला के बातरों में बंद कर दिया बहुत बवाल हुआ थ पूरा यहां राची के सेस्किश आप तक को जाना पड़ा था उन लोगों ने का छोड़ेंगे ही नहीं एक तो बिजली काटके मैच नहीं देखने दे रहा है लोगा कि इंसियोर करो कि आगे जितना मैच चलेगा उसमें होस्टल का बिजली नहीं गटेगा तब छोड़ेंगे वह इस तरह कर स्थ रखवा के छोड़ा तो आप किसी को परिशान करेंगे तो ऐसा ही काम लोग करेंगे तो जो अंग्रेज थे यहां पे उन लोगों ने द जब आते हैं फिर यह विद्रोह करते हैं परिशानी होती है तो क्या करेंगे अंग्रोज तो अंग्रेजों को लगा इनको confidence में लेना जरूरी है और कैसे ले सकते तो इनके लिए कुछ नियम बना दो जिसे इनको लगे कि अंग्रेज हमारे favor के हैं अब DM साहब क्या करेंगे क्या करेंगे और बोलें कि ठीक है चली आप लोगों के हित में कुछ नियम बना देते हैं कि आपको इस मामले में कोई परिशान नहीं करेगा ये वाली सर्त मान लिजे इतना आपको free करेंगे समझ पारे मेरी बात तो देखे इन जनजातिय विद्रोहों के result में परिणाम रेगुलेशन कई सारे नियम और विनियम बनाए गये कई सारे नियम और विनियम बनाए गये विभिन नियमों और अधिनियमों का निर्मान किया गया बहुत सारे नियम और विनियम रूल्स और रेगुलेशन बनाए अंग्रेजों ने ठीक ठीक अभी तक जन जातिये रोडी जन्य नियम अंग्रेजों ने क्या किया आव नया नियम बना दिया तो क्या हो गया रोडी जन्य विधि और इन नियमों में कंट्राडिक्शन दिखे रोडी जन्य विधियों और इन नियमों में विरोधा भास कंट्राडिक्शन और रोडी जन्य वीधियों और इन नए नियमों में विरोधा भास contradiction हो गया, contradiction between customary laws and new rules and regulations ठीक है? तो धीरे धीरे रोडियों का प्रभाव कम होने लगा तो कुछ मामलो में तो जन्य जातिउ को संतोस्ट किया जा सका कुछ मामलो में संतोस नहीं हो पाया थीक है? फिर भी तो इसमें जो नियम बनाए गये कुछ नियमों का नाम लिख लिजए जैसरे एक नियम में नियम बनाए गया, 1837 में कुछ नियम बनाए गया, ऐसे करके लिखे, 1869 में कुछ नियम बनाए गया, लिखते चलिए, इन नियमों का उद्देश ये क्या था, भूमी संबंदी विवादों का समधान करना, लिख लिखे, इन नियमों का उद्देश ये, भूमी संबंदी विवादों का समधान करना था, objective of these rules and regulations are to resolve land related disputes, land related disputes, समझ में आ रही है बात, online में जो लोग हैं वो लोग भी बताई है, समझ में आ रही है, आ रही बात समझ में, तो इन नियमों का उद्देश्च था, कि उनके जो land related disputes थे, अच्छा एक word होता है नियम, एक word आपने क्या पढ़ा, नियम, एक word होता है वी नियम, ये दोनों लगवग एक जैसा है, एक होता है अधी नियम, अधी का मतलब ए अधीक, मतलब नियम क्या है, superior है, तो ये ज़्यादा प्रभावी होंगे, कम प्रभावी, और ये क्या होंगे, तो लिखे लिखे नियम कम प्रभावी थे, जब इनका प्रभाव क्या था कम था, तो जैसे सरकार कई बार कोई रूल बनाती है, रूल बनाके उसको लागू कर दिया, आप बात नहीं मान रहे हैं, तो सरकार पता है क्या करती है, फिर उसी रूल को कानून में बदल देती है, क आधिनियम का दौर शुरू हो गया, अब आक्ट यहीं से आने लगा, क्या क्या समझ में आया, पहले कौन से नियम थे, कॉस्टमरी लॉख, फिर अंग्रेजो के कुछ नियम आए, आपस में क्लैश हुआ, नियमों का प्रभाव कम रहा, अंग्रेजो को लगा कि इन नियमों से हम यहाँ पर अपना सासन असापित तब उन्होंने क्या किया तो सबसे पहले कौन साधिनियम बनाएगा जानते हैं 1869 इसमें कहां तक पहुँच गे 1869 इसके 10 साल के बाद यहां से बहुत ध्यान से समझीगा मेरी बात अभी तक तो background समझ रहे थें ताकि आगे की बातों को connect कर सकें अब जो land related laws हैं कानून हैं वहां से question यहीं से शुरू होगा एक तो law में यहां से भी put सकता है बाकि तो background की बात है यहां से question शुरू होगा 1879 इसने में जारखंड के छेतर में कानून बनाया गया क्या नाम जानते हैं लिए शोटानागपूर है पे तेन्योर्स एक 1908 वाले का क्या नाम है इसका भी नाम है इसको भी C&T बोल सकते हैं, इसको भी क्या बोल सकते हैं? छोटानागपूर टेनियोर सैक्ट लेकिन ये C&T उनिस्वाठ वाला नहीं है तो टेनियोर टेनेंसी दोनों में क्या डिफ्रेंस है? बाद में हम लोग जब टर्मिनोलोजी पढ़ेंगे तो वो क्लियर हो जाएगा य क्यूं बनाये गया इसमें क्या प्रावधान किया गया और मुस्सें नाम लिख लिए चोटानाग पुर भोध्रिती अधिनियम धूदृती अधिनियम भोध्रिती टिन्योर्स धृत्षिका समन्ध धारन करने सेग्षका Minecraft faith जमीन से जमीन जो धारन कर रहे हैं, मतलब जो जमीन के मालिक हैं, उनके लिए कुछ कानून मनाय गया, इसका मुख्य उदेश्य जानते हैं क्या था, क्यूंकि आप जब तक इसको नहीं समझेंगें, जब तक आप CNT 1908 वला ने समस्पाएगेंगे, इसका उदेश्य जानते हैं क्या थ इसका उद्देश्च था कि झार्खंड के छहत्र में जो जमीने उनकी मालिकों की पहचान気 जा सके, ताकि उनको उनकी जमीने सुपुर्द की, क्योंकि बहुत सारी जमीने हडप ली गई थी बहुत सारी जमीने दूसरे लोगों के पास से ली गई थी इसी के कारन असंतोष भुस्वामी की पहचान करना आई बात समझ में. तो कैसे पहचान करीगा? कैसे पहचान करीगा? जैसे माली जी इतने बड़ी छेतर एक पता लगाना है कि ये जमीन इनकी है कि नहीं किसी और की है तो कैसे पहचाई करना पड़ेगा. तो लिखली जिसमें सरवेक्षण का प्रावधान किया गया सरवेक्षण का प्रावधान बहुत टेक्निकल है और बहुत जरूरी है उसको ification चलते हैं यहां न में आपको पता है कि यहां पे जन्जातियों के आने के पहले ज़र्कन का छितर कैसा था जगली था घंगोर जंगल थे, बड़े-बड़े मजबूत-मजबूत पेड थे, और यहाँ पे रहने जैसी कोई जगह नहीं थी, लेकिन पहली बार जब यहाँ जंजातिय समुदाई के लोग आए, छे सो बीसी नुमुंडा या और भी दूसरे जंजातिय समुदाई के लोग आए, तो actually, इनको क्या पहचानना था, कि यह जो जमीन है, इसको वास्तों में किसने डेवलप किया था, इसको original मालिक कौन है, और उसके लिए एक शब्द गड़ा गया, इस कानून में एक शब्द गड़ा गया, भूईहरी, तो पहली बार भूईहरी, जमीन की चर्चा किस कानून मे की गई, पूछा जाएगा, 1869 के छोटानाक को टिन्योर साखने, भूईहरी, समझ में आ गया, और सरवे में ये पता लगाना था, कि कौन सी जमीन भूईहरी है, और उसका मालिक कौन है, लेकिन जानते इसमें एक समस्या आ गई, क्या आया, भूईहरी की चर्चा तो की गई बट भूईहरी की परिभाषा नहीं दी गई, मेरी बात समझ में आये, इस कानून में भूईहरी को परिभाषित नहीं किया गया, मैं आपको बोलूं कि कौन जार्खंड का मूल निवासी है, इसका पता लगाईए, और मूल निवासी की परिभाषा क्या है, ये बताया ही न कौन बारी है कौन आंदोलन खुब होता रहता है सारे बारीयों को भगा देंगे कोई नौकरी नहीं करेगा चल रहा है नहीं ये मैं भी कह रहा हूँ मैं इसके विरोध में नहीं हूँ मैं भी कह रहा हूँ कि जहारखंडियों का पहला आख मिलना क्यों है जहारखंडी सरकार करिए 1932 का खतियान लागू कर देंगे पहले बताओ तो सरकार करिए कि जो अस्थानिय लोग है उनको 60-40 परसेंट अस्थानिय अस्थानिय है कौन परिभासित तो करो कैसे परिभासित करिएगा तो भाई जिसको अधिकार देना उसकी परिभासा होनी चाहिए जो प्राबलम आज प्राबलम यहां भी था भुईहरी जमीन की बात तो की गई लेकिन भुईहरी कौने इसकी परिभासा नहीं दे गई तो इससे क्या होगा सर्वे में समस्य आगे तो लिख लिए सर्वे में समस्य प्राबलम इन सर्वे सर्वे में समस्य ठीक लेकिन इसमें कुछ प्रोवीजन किया गया एक दो प्रोवीजन जान लेते हैं इसमें कहा गया कि जो भुईहरी जमीन होगी डाट विल बी नॉन ट्रांसफरेबल बुईहरी जमीन को कोई ट्रांसफर नहीं कर सकता किसी को नहीं बेच सकता है ऐसा नहीं कि बुईहरी बुईहरी को बेच सकता है इसमें क्या प्रोवीजन किया गया कि ट्रांसफरेबल ही नहीं है जो बुईहरी जमीन है उसका मालिक उसका वंसज होगा आज अगर मेरे पास है तो इसका माली कौन होगा मेरा वंसज होगा मेरा पुत्र मेरा जो पुत्र के बाद वला है और इसमें किवल लड़कों को अधिकार दिया गया इसमें नर वंसज की बात की गई तो नॉन ट्रांसफरेबल होगा और इसका अधिकार किसके पास होगा इस जमीन का descendants के पास, male descendants, नर वनसज ही इसके अधिकारी हो सकते हैं, आर ये बात समझ में, अगर घर में किसी के लड़का और लड़की दोनों है, तो लड़की को कोई राइट नहीं होगा, लड़का कोई राइट होगा, इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में मामला भी पहुंच कुछ संसोधन भी हुआ से इंटी में, आप जानते होंगे ये बात, सुप्रीम कोर्ट में लोगों ने कहा कि देश में तो कानून है न, लड़का लड़की एक समान, पिता की संपत्ती में पुत्री का भी अधिकार हैं, यह सब बाद में आप जाने हैं, यहां तक बात समझ वर्गी करन का अधिकार दिया गया टेलर को, एक टेलर नाम का व्यक्ति था, उसने क्लासिफिकेशन किया कि भुहिहरी जमीन में क्या-क्या हो सकता है, तो देखे, इसमें कौन-कौन सी जमीन हो सकती थी, तो हम यहां पे लिस्टिंग करते चल गएं, यहां से आपको जमीन क प्रकार मिल जाएगा, भुहिहरी जमीन का प्रकार, एक तो वर्ड है भुहिहरी, तो भुहिहरी जमीन किसको बोलेंगे, किसी जमीन को जिस व्यक्ति ने तयार किया था, उसको बोलते है मूल प्रवर्तक, जिस व्यक्ति ने जंगल को साफ करके, शब्द मैं इस्तिमाल कर रहा मूल प्रवर्तक, समझ में आ रहा है, जंगल को साफ करके पहली बार जिस व्यक्ति ने जमीन तयार किया, उसको क्या कहा जाएगा, मूल प्रवर्तक, और उस जमीन के जो उसके वंसज है, फिर वही मूल प्रवर्तक माने जाएगे, कोई दूसरा व्यक्ति नहीं माने जाएगा जमीन को जिसमें तयार किया है उसकी जमीन है ठीक है फिर आप जानते जंजातिये समाज में जो इनकी अपनी एक जंजातिये शाषन विवस्था है उसमें कई सारे पद होते हैं एक जंजातिये शमुदायों में जैसे आप सुनते हैं गाउं का प्रधान होता है धार्मीक प्र जो पढहा राजा होगा मुझे पढहा पंचायत पानचायत ये प्रमूख मुझे हटा के किसी और को बना दिया गया, तो उसको नई जमीन दी जाएगी या वही वाली दी जाएगी, वही वाली देगी, जमीन पढ़ा पंचाय की है, जैसे प्रधान मंतरी कार्याले में कुरसी लगा हुआ है, मनमोहन सिंग जब थे तो वो बैठते थे, अब मनमोहन सिं दे दे, वो अलग बात है, उसी का उसका दिखा, क्लेर हो गया, पढ़ा राजा अपनी जमीन पे खुद से खेती करेगा, राजा है ये, खुद से करेगा, कुछ लोगों से करवाया, जिसको करवाता था पढ़ा राजा खेती, जो लोग इसकी जमीन पे खेती करते थे, उनक इसके उपज पे न तो तुमको टैक्स देना है, न किसे को बाटना है, तुम्हारी उपज खुद की होगी, समझ में आए उस जमीन को क्या कहते हैं, बेट खेता, बेट या बैट खेता या भेट खेता भी कहा जाता है, भेट श्वरूप दिया गया, तो बेट खेता जमीन कौ करने वाले श्रमिकों की, बेकारी करने वाले श्रमिकों की जमीन, को क्या कहा गया, बैट खेता जमीन, भुईहरी बैट खेता, सब में भुईहरी सब्दा आप जोड सकते हैं, मजियस जमीन पर, मजियस जमीन पर, मजदूरी करने वाले, मजदूरी करने वाले, श्रमिकों को दी जाने वाले जमीन, श्रमिकों को दी जाने वाले जमीन, इसी तरह से गाउं में कई पत थे, गाउं के प्रमुक को क्या कहते थे, महतो, गाउं का एक प्रमुक है जिसको क्या कहते हैं, महतो, तो उसके लिए एक जमीन बनाई गई, जिसको कहते हैं, महतई, भोईहरी महतई, समझ में आ रहा है, अब कोई पुछेगा महतई बता दीजे मजियस बता दीजिएगा महताई महताई जमीन यह महताई क्या है जो ग्राम प्रमुख है ग्राम प्रमुख तो ग्राम प्रमुख को दे जाने वाले जमीन और ग्राम प्रमुख का मुख्यकारे क्या था लगान वसुलना लगान वसुलना इसी तरीके से गाउं में एक धार्मिक प्रमुक होता था जिसको क्या कहते थे पाहन तो उसकी एक जमीन थी जिसको क्या कहेंगे पहनाई देखे पहनाई ये किसको दिया गया जो गाउं प्रमुक के पद पे है उस जमीन के उपज पे उसी कादिकार होगा इतना गाउं में सबका पूजा पार्ट करवा रहा है उसको मिलना चाहिए ना जो जमीन उसके नाम से हो गई वो पत से हटेगा तो जमीन लेकर नहीं हटेगा फिर जो नया बनेगा उसको हो जाएगी जमीन क्योंकि यह जमीन का ट्रांसफर क्यों नहीं हो सकता क्योंकि किसी व्यक्ति की जमीन नहीं है यह समा लिए कोई डीसी बन गया तो सामाजिक पद है ने उस अभी के लिए डीसी साहब बोलें कि नहीं हम हैं तिन करोड़ रुपय लेकर कि किसी और को बना देंगे नहीं नहीं हो सकता है यह हम अपने कुरसी बेज देंगे तीन करोड में आप बीडियो बनीगा बुलेगा पचास लाक में बेज देंगे नहीं हो सकता है समझ पा रहे हैं मेरी बात वो अलग बात है कि एक्जाम में सेलेक्शन से पहले बिक्ता खरीदा जाता रहता है थोड़ा बहुत देखी रहे हैं आप जैसेसी में जाज पुलता है इसी तरीके से गाउं में एक था पनभरा पनभरा याद नहीं रहेगा तो पानी भरने वाल है लोगों तक तो इस काम के लिए इसको पनभरा भुहिहरी पनभरा बोलते हैं इसको जमीन दी गई तो यह जमीन किसकी है सेवादार की सेवादार यह जमीन किसकी है धार्मिक प्रमुख की पाहन की एक जमीन बनाई गई जिसको कहते है डाली कटारी डाली सब्द कहां से लिया गया पेड के डाली से जन जाती है समुदाय में करम के पेड को करम के पौदे को बहुत महत्वधी आ जाता है और जानते है करम परव के दौरान उसकी डाली तोड़के लगाई जाते है उसकी के लिए किया जाएगा, नेचर के लिए किया जाएगा, ठीक है, तो लिख लिजे, उपज का ये किसी व्यक्ति का नहीं है, उपज का प्रियोग, लेकिन किसके अंडर में रहेगा ये, पाहन के अंडर में रहेगा, तो इस पे जो अधिकार रहेगा अप्रीका पूजकन है पूजा पार्ट्यक से एक जमिनता भूत खेता देखेंगे बेटखेता अलग है और भूत खेता भूतों से समंधित पूजा पाठ करने के लिए इस उपज़ प्रियोग किया जागा, लिख लिजे क्योंकि जंजाति समुझा में भूत उत ये सब एक समान ने मानता है कि भूतों को दूर भगाना है दूर रखना है उनको नहीं आने देना है इसलिए आत्मा की पूजा करते हैं शासन सुना होगा आपने हडगड़ी सुना होगा आपने तो लिख लिए इस उपज का प्रियोग भूतों की पूजा के लिए तो ये भी कौन करवाएगा पाहन तो ये रहेगा पाहन के पास बट उपज का इस्तिमाल भूतों की पूजा के लिए आत्माओं की पूजा के लिए किया जाएगा, समझ में आ गया, कोई confusion, नहीं है, यह जो भेट खेता जमीन है, बैट खेता भेट खेता है किसको दिया गया, जो इस पे, तो इस पे जो काम कर रहे हैं, उनको बोलते हैं बेगारी करने वाले लोग, बैट बेगारी, एक शब्द मिलेगा, बैट बेगारी, बैट बेगारी का क्या मतलब है, बैट खेता अलग है, बैट खेता जमीन है, बैट बेगारी वो व्यक्ति है, जिसको काम के बदले कुछ पैसा नहीं दिया जाता है, उसे बैठा के बेगारी करवाए जाता है, तो यह बेगारी करने वालों की जमीन है, तो जमीन का क्राइट पता चल गया कोई confusion नहीं है यहां तक बात समझ में आई अब देखे इसमें एक प्रोविजन किया गया बात नहीं मैं धीरे धीरे आराम आराम से पढ़ा रहा हूं ताकि बाउंस न करे आप सारी बात को असपस्तिता से समझ लिए अगर अभी लग रहा है कि कोई बात नहीं सम से प्रोविजन किया गया कि इस कानून का उद्देश की है इस Act का उदेश्य क्या है बोहियरी जमिन का सर्वेक्षन कौन करेगा सर्वेक्षन तो इसमें प्रोविजन किया गया कि एक विशेश अधिकारी की नियुक्ति की जाएगी विशेश अधिकारी की Special Officer जो कौन होगा सर्वेयर होगा एक सर्वेयर के रुप में विशेश अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान किया गया लिख लिजिए इसे विशेश आयुक्त कहा गया Special Commissioner इस पद को क्या कहा गया विशेश आयुक्त, तो जो विशेश अधिकारी नूट किया जाएगा, उसको क्या कहा जाएगा, एस पेशल कमिशनर, जिसका काम क्या होगा, जमीन का सर्वेक्षन करना, जमीन का सर्वेक्षन करके रेकॉर्ड आफ राइट तयार करना, लिख लिजी, इसका कार्य, इसका कार भूमी का सर्वेक्षण करके अभिलेख पत्र तयार करना था कि एस्पेशल कमिश्णर विशेश आयोक्त देखे इसका कार यह भूमी का सर्वेक्षण करके सर्वेक्षण करके अभिलेख पत्र अभिलेख पत्र का मतलब क्या होता है रेकॉर्ड फ्राइड कि इसका अधिकार ह इसका दस्तावेज उसका दब्राके इसका डॉकूमिेंट आपकी आपके जमीन कब ताओ अंगे है करने के बाथ फ़्य हमें यह ब्लेकी मिलिद कि ओर्ट संदेटSky कुसजेशा वह किसपिस्टे के सर्वेय के लिए निउक्त के लिए राची जी लिए पहला अंतलु दास पनोर जीए convers तो यह जो special commissioner बनाए जाने थे special commissioner यह first commissioner बने रांची के लिए रांची के लिए पहली बार बने जिनका नाम क्या था राखल या रखाल दुनों लिखा हुआ मिलेगा आपको अलग-अलग किताब में राखल दास हल्धर ना की बैनर जी हल्धर ठीक है और इन्होंने सर्वे किया कितने गाउं का 2487 लिख लिजए इन्होंने सर्वे किया 2482 गाउं का सर्वे इन्होंने किया लेकिन सर्वे के दौरान क्या इनको कोई समस्या आई होगी सबसे बड़ी समस्या क्या आई होगी इनको कि भुहिहरी का कोई परिभाषा नहीं होने के कारण सर्वे में समस्या आई फिर भी इन्होंने सर्वे किया इनका सर्वे एक अप्रेल 1879 से इनका जो सर्वे चला उसका डिवरेशन था एक अप्रेल 1879 से 31 मार्च 1880 तक इन्होंने सर्वे किया 2482 गाओं का सर्वे करके record of rights त्यार कर दिया तो 1869 के कानून की प्रमुक बात आपको पता चल गई पता दीजेगा आप कोई पूछेगा तो बुलेगा नहीं आता है आई बात समझ में पता चल गई आपको तो टाइम लाइन कौन कौन सा आया याद करिए 1765 फिर क्या आया 1767 फिर क्या आया 1793 यह इंपॉर्टेंट था यह किस्ति लिए जो भी था दिवानी राइट्स अंग्रेजों का प्रवेश जमिनदारी व्यवस्ता फिर आपके सामने आया था अठारा सो अठारा सो सैंतिस अठारा सो उनसट यह किस्ति से समंधित था जमिन से समंधित नियम फिर क्या है अठारा सो उनस्तर छोटा नाग्पूर्ट टिन्योर सै इतना टाइम याद रखना है फिर अगले दस साल के बाद पहुंचा दस साल के बाद कहां पहुंचेंगे लिखे अठारा सो उन्यासी 1879 इसमें कानून बनाया गया एक नया कानून बना क्या कानून बना यही जो लिखा ना दो अलग कानून दो सवाल अन्य राज्य पर कानून यही है यही सब से पुछा जाएगा क्या बनाया गया छोटा नागपूर लैंडलॉड जमीन है तो उसका कोई ने कोई लैंडलॉड होगा कि नहीं होगा बताइए लैंडलॉड और जिसकी जमीन है जरूरी नहीं कि अपनी जमीन पर खुद खेती करें अभी ज्हारकंड में आपके किस के किस के पास जमीन है या अपना जिनके पिताजी विगरखा होगा यह कौन है उसका लैंडलॉड सरकार सीओ लैंडलोड होगा सरकार ने संसरे सीओ बुले गड़ बड़ हो जाएगा एक्जाम में सेंटी एक्ट में प्रोविजन है भाई अभी अंग्रेजों के जमाने में लैंडलॉड कौन था अंग्रेजों के जमाने में भूश्वामी कौन था अंग्रेज या फिर कौन हो गया जमिंदार अंग्रेजों ने जिसको अपने विहाप में बना दिया और जमिंदारी विवस् बहुत उसको कोट में नहीं घसीडा जा सकता तो आप कोँ ने राज्ये सरकार, जहरखन की जमीन का भुश्वामी कोँ ने राज्ये सरकार, बिहार की जमीन का बिहार सरकार, बंगाल का, समझ पहे ए मेरी बात तो इसमें जो landlord था अब सरकार थोड़िक्यों अपनी जमिन पर खुद जाके गर बनाएंगे खेती करेगी उसके तो आप रहते हैं आप खेती करते हैं तो landlord क्यों है सरकार, सरकार को भुश्वामी क्यों बुढ़ें एक क्यों कि जो स्वामी होगा उसको लगान मिलेगा सामानेतोर पर 57 एक वर्ड़ है राहिष एक वर्ड ए-कास्तकार सीटेनिटी EST में टेक्निकल ग्राउंट पर देखिएँगा तो दूनों में थोड़ा सामतर है क्योंकि कास्तकार का दैरा काफी बड़ा है कास्तकार का एक type है राहिष लिखा हुआ है class of ten ends कास्तकारों के प्रकार उसमें है रहियत अधिभोगी रहियत गैर अधिभोगी मूलद रहियत खुंटकटी दार ऐसे करके है ना दर रहियत कोई दिक्कत नहीं है तो इसका मतलब कास्तकार का दारा बढ़ा है लेकिन समाने तोर पर कास्तकार और रहियत को मालिजे मैं सरकार को किराया दे रहा हूं मतलब जमीन का रसीट कतवा रहा हूं तो लैंडलॉड तो सरकार हो गई मैं तो किरायदार हुँ न वो ठीक बात है मैं उसके घर बना रहा हूं मैं उस पर खेती कर रहा हूँ, तो जब मैं खेती कर रहा हूँ, तो मैं रहयत भी हूँ, और मैं चुकी सरकार को किराया दे रहा हूँ, इसलिए मैं कास्तकार भी हूँ, समझ में आया, तो इस समय जो लैंडलॉड था, और जो कास्तकार था, जो इसका टिनेंट था, इन दोनो एक्ट अठारह सोन्यासी में देख लिए एक इंपर्टेंट कानू था क्या लिए छोटा ना कास्तकार प्रक्रिया अधिनियम भूस्वामी कास्तकार प्रक्रिया अधिनियम आरे यह बात समझ में एक लोग बोड़े सर जेपी एससे का एंसी को क्लास लीजिए डेली एक गंटा करके टाइम मिलने दो भाई उसके लिए समय चाहिए ना आई बात समझ में अब देखिए मेरी बात ध्यान से सुनिये आप एक्जाम में क्लास करके ध्यान से सुनके के बोड़ कोईशन बना सकते हैं तो कि अभी तक आपको ऐसा कोई बात लगा हो जो ऊपर से जा रहा हो क्या बहुत मुश्किल हो सब समझने वाली चीज़ हैं अब देखिए 1869 में प्रोविजन किया गया था एक शब्द इस्तिमाल किया गया भूहिहरी तो पूछेगा भूहिहरी शब्द का इस्तिमाल पहल इसे चला रहा है इसमें इसके साथ साथ खूटकटी खूटकटी भूमी का भूमी का प्रयोग किया गया या उलेख किया गया प्रयोग नहीं लिखे उल्लेख लिए और किसमे किया गया यह सेक्शन 19 में किसके सेक्शन 19 सीएट का 19 नहीं खूजना है छोटानागपुर, Landlord Tenant Procedure Act के Section 19 में भुईहरी और खुटकटी जमीन का उलेक किया गया लेकिन परिभाशा फिर नहीं दिया गया लिख लेजे परिभाशित नहीं किया गया भुईहरी वगखुटकटी भुमी लिख लेजे परिभाशित नहीं किया गया फिर वही समस्या रह ठीक है तो 69 से कहां पोचे 79 यहां तक क्लियर है इसको उलट दीजे वर्ड को 1889 उलट येगा तो क्या बन जाएगा याद करने के लिए इसको उलट लिजे अगला कानून बना 1897 में इसका नाम है छोटा नागपुर का म्यूटेशन अक्ट बस यह नाम याद रखे हुए तो कम्यूटेशन अक्ट इस आसपास हमारे यहां एक बहुत भ्यंकर विद्रोह चल रहा था कौन सा विद्रोह चल रहा था जहारकंड में अभी तक किये गए विद्रोहों में एक बड़ा व्यापक और प्रभावी विद्रोह था इससे पहले एक विद्रोह चला सरदारी आंदोलन कब चला सरदारी आंदोलन अठावन ना देखें दो तीन विद्रोह तो इससे कनेक्ट करना है मैं एक चीज बीच में भूल गया हूँ मैं अभी कनेक्ट करवाता हूँ अठारा सो पच्पन में एक विद्रोह चला पहले से और कई विद्रोह चल रहे थे अंग्रेजियों को समझ में आई रहा था कि कुछ न कुछ बनाना पड़ेगा तो नियम बनी रहे थे नियम बनते चले जा रहे थे ना तो संथाल विद्रोह चला जहारखन का दो हिस्सा अ और यह थोटा नाग को इसलिए तो दो इसने अंदूलन चल रहा था लेकिन दो करीब करीब कारण एक ही थे वहाँ भी शोशन यहाँ भी जमीं यहाँ भी जमीं आफिक आंदूलन चल रहा था उसमें प्रमुक आंदूलन कौन सा था संथाल रिवेलियन संथाल 1855 इसे में अंग्रेजों को आप पहले अंग्रेजों ने 1800 में नियम बनाया 1837 में बनाया अभी तक 1855 में विद्रो चला तो अंग्रेजों ने 1858 में इस छेत्र में विद्रो शुरूब कौन सा? सरदारी 1858 में फिर अंग्रेजों ने इन से दवाओं में एक बनाया 1869 में चल रहा है यह सब कोई confusion नहीं है तब इसके बाद फिर अंग्रेजों को यह समझ में आया कि नियम से काम नहीं चलेगा तो 1869 में कानून बनाया कोई नहीं? 1872 इसमें यहां ध्याम दिजेगा 1869 में पहली बार इधर के लिए इधर के लिए पहला कानून कब आया 1869 में कहां के लिए छोटा नागपूर के लिए संथाल परगना के लिए पहली बार कानून कब आया 1872 में ये एक बीच में छुट गया लिखे 1872 में लिखे संथाल परगना में कानून बनाया गया अठारा सो बहत्तर में अठारा सो बहत्तर में संथाल परगना सेटलमेंट रेगुलेशन संथाल परगना सेटलमेंट रेगुलेशन एक कानून नहीं था विसी के लिए प्रकार का विनियम था संथाल परगना सेटलमेंट उलज नहीं रहे न क्लियर है देखें ये जो बना छोटा नागपूर टिन्योस छोटा नागपूर टिन्योर सैक ये किस चीज के लिए बना छोटा नागपूर के छेतर में लैंड सर्वे के लिए संथाल परगना के छेत्र में लैंड सर्वेक लिए बना तो लिख लिए इसका उदेश संथाल परगना के छेत्र में भूमी सर्वेक छण तब फिर आगे वाला कनेक्ट करेंगे संथाल परगना के छेत्र में भूमी सर्वेक छण तक पहुंचेते पीछे अठार साओ नाइटी सेवन तब फिर आगे इस छेत्र में सर्दारी आंदोलन चला सर्दारी आंदोलन को मिल्की और मुल्की का आंदोलन बोलते हैं मात्री भूमी और जमीन की लड़ाई तो यह यह सवाल JPSC के मिंस में पूछा गया कि बिर्सा अंदुलन सरदारी अंदुलन का ही extension था समझाईए तो इसी अंदुलन क्योंकि इसमें जो लोग अंदुलन कर रहे थे वो मुंडा ही लोग थे जो अपने आपको सरदार बोलते थे मुल रूप से कुल लोग, मुंडा लोग जो अपने आपको सरदार बोलते थे बाद में इसी अंदुलन की परिणती किसमें हो गई बिर्सा अंदुलन में बिर्सा मुमेंट कब से कब तक चला 1895 से इस अंदुलन का इतना दबाव इतना दबाव रहा अंग्रेजों के बीच अंग्रेजों को एक कठोर निरने, ठोस निरने लेने के लिए पात दे होना पड़ा तो इसके बाद 1902 इसमें में अगला जो टाइम लाइन है वो लिखे 1902 सेक्वेंस में लिखे 1902 1902 में एक अंग्रेज अधिकारी था जिसका नाम था फारबेस इसने अंग्रेज सरकार को सिफारिश की क्या सिफारिश की? कि यहां की जमीनों का मौझावार सर्वे किया जाए मौझा खाता पलॉट यह सब सुनते होंगे ना मौझावार सर्वैर्व प्रार्म किया जा लिख लिजिए 1902 में फारबेस की सिफारिस पर फार्बेस अंग्रेज अधिकारी था उसकी सिफारिस पर रांची जीला में भोमी बंदयो बस्ति satlement land settlement तथा मौझावार सर्वैव प्रारंद किया गया मौझा वाइथ मौजा को इंग्लिश में मौजा बो देंगे जूता में पहनने वाला मौजा नहीं है मौजावार M-A-U-J-A मौजावाइच सर्वे एक तरीके का प्लॉट जो हम बोलते हैं प्लॉटिंग उसी को बोलते हैं मौजा उसी से रिलेटेड है 1922 लिख लिए फार्बेस की सिफारिस पर रांची जीला में भूमी की बंदोबस्ती हे तू मौजावार सर्वे प्रारंब किया गया यह सर्वे किसके नित्रित्यों में चला यह पूछेगा एक वेक्ति आया फार्बेस और फार्बेस ने क्या कहा लैंड सेटल्मेंट एंड मौजावार सर्वे यह सर्वे किसके नित्रित्यों में चला लिस्टर और जॉन रीड लेख लिए लिस्टर और जॉन रीड के नित्रित्यों में ये सर्वे 1902 इस्वी से लेके 1910 इस्वी तक किया गया जॉन रीड रीड जॉन रीड और लिस्टर जॉन रीड रडबल इड लिख लिजे और लिस्टर लिस्टर और जॉन रीड के द्वारा 1902 से 1910 तक सरवे किया गया, ठीक है है, जिसका उद्देश सिता खेवट वा खतियान का निर्मान, खेवट खतियान क्या होता है, जमीन का जो पुरा डॉकुमेंट है न, किसकी है क्या है, इसको रेकॉर्ड ऑफ राइट्स भी बोल सकते हैं, लिखे, इसका उद्देश सिता ख कि ठीक है यहां तक क्लियर हो रहा है फिर देखिए 1902 के बाद आते हैं 1903 में दिमाग नहीं खराब हो रहा है बहुत सिंपल टाइम लाइन है एकदम फिंगर पॉइंट फिंगर टिप्स पर टाइम लाइन आ सकता है सतरसो पैंसट सरसाट तिरानवे अठारा सो अठारा सो सैंतीस अठारा सो उनसट एठार सो उन्तर अठार आप याद आजाएगा क्या हुआ 1903 में क्या किया गया जो 1869 में कानून बनाए गया तो कौन सा छोटानागपूर तीन उसमें संसोधन किया गया लिखे छोटानागपूर तीनियोर्स आक्ट में संसोधन एक्ट में संसोधन इसमें संसोधन किया गया और संसोधन करके एक नई चीज़ की गई अभी तक आपने एक वर्ड पड़ा भुईहरी जमिन के मालिकाना हक को लेके जो उनके मुल प्रवर्तक थे उसके लिए एक शब्द क्या पड़ा भुईहरी और एक शब्द क्या पड़ा खुटकट्टी भुईहरी खुटकट्टी में समान अंतर बताते हैं दुनों एक ही बात है कोई अंतर नहीं बुहिहरी शब्द का इस्तेमाल समाने तौर पर उराओं जंजाती के लोगों के लिए क्या जाता है। इस एक्ट का सबसे इंपोर्टेन प्रोविजन यही है। में एक और घटना घटी जॉन है एच होफ्मैन ने सी एंटी एक्ट छोटानागपूर टिनैंसी एक्ट नॉट इन्यूर्स छोटानागपूर टिनैंसी एक्ट का ब्लूप्रिंट तयार किया लागू बाद में हुआ ब्लूप्रिंट पहले तयार हो गया लिए उन्यू सो तीन में जॉन एच होफ्मैन ने छोटानागपूर टिनैंसी एक्ट का ब्लूप्रिंट खाका प्रारूप तयार किया 17 कोई एक्जाम हो जाएगा ना क्योंकि अब बरदास्त के बाहर है बाहर है तो क्या कर लिजेगा आप जेपेसी का कुछ बिगाड़ सकते हैं ज्यादा खुराफात करिएगा तो दीके जेससी के अंदुलन में जो लोग गलती नहीं किये थे उनके उपर भी एफायर हो गया है जो आंदुलन में नहीं आया था उसके उपर भी एफायर हो गया है तो ज्यादा खुराफाती दिमाज नहीं लगाना है बरदास्त करना पड़ेगा कोई उपाय नहीं है जारखंड में पैदा लिए हैं तो बरदास्ट करना पड़ेगा परदास्ट करिए क्या करिए पढ़ो लड़ो और बरदास्ट करो मेरा नारा है ठीक है जारखंड में तो पढ़ो भी लड़ो भी और क्योंकि कई बार लड़ने के बाद भी रिजल्ट नहीं आएगा परदास्त करिए क्या करिएगा कोई उपाय नहीं ज्यादा परिशान नहीं हुना है यह सबसे चलिए जिस दिन जो मैसेज दिक उनको जिस दिन आप चेर्मेन होईएगा उस दिन सब का बरदास्त का सीमा खतम क करिए कि चेर्मेन मन जाए आगे बढ़े हम लोग चलिए अब यह जो जॉन होफमेन ने तयार किया वो कौन सा अक्ट का तयार किया तो अब हम लोग छोटा नागपूर टिनेंसी एक्ट तक पहुंच गए मत्तब इसका बैग्राउंड खतम हो गया तो सी एंटी एक्ट बनन में तो यह आपको याद रखना पड़ेगा जाना पड़ेगा यह पूरी प्रक्रिया चलित अब जाके सी एंटी एक्ट के पारे में आपको क्या जनना है अम लोग आज की क्लास में बस ठोड़ा सा का परीचा देख लेते हैं हलका सा एक सामानले सा छोटा सा तो क्या क्या देख सकते हैं कि सी एंटी एक लागू कब हुआ लागू हुआ कि ग्यारा नवंबर को डेट आपको वैसे भी याद रहेगा पंद्रह नवंबर को ज़्यादा मुश्किल है दूसरी बात सी एंटी एक्ट में कितने अध्याएं हैं तो उनीस अध्याएं हैं कितनी धाराएं हैं कितनी अनुसूची हैं दो अनुसूची है इसमें बीच बीच में संसोधन हुआ है सी एंटी एक्ट में संसोधन भी हुआ तो संसोधन बात में देखेंगे CNT Act के कुछ प्रोविजन्स को भारतिय सम्विधान की नवी अनुसूची में किस सम्विधान संसोधन के मादियम से डाला गया 66 कब हुआ था 66 सम्विधान संसोधन आप लिखे 1990 1990 लिखे कि इस संसोधन द्वारा CNT Act की कुछ धाराओं को सम्विधान की अनुसूची नाइन में डाला गया अनुसूची नाइन सबको पता ही है Schedule 9 CNT Act के धाराओं को कुछ धाराओं को अनुसूची 9 में डाला गया ठीक है CNT Act को जब हमारे यहां लागू किया गया उस समय गवर्णर जनरल कौन था Lord Elgin मतलब इसका आदेश किष्णे दिया होगा Lord Elgin एक बात और लिख लिए यह जो CNT Act को ज़ारखन में लागू किया गया यह Council of India Act Council of India Act क्योंकि यह पुरे भारत के लिए Act है न Council of India Act कौन सा 1892 की धारा 5 के तहत CNT को ज़ारखन में लागू किया गया यह लिख लिख लिजे बहुत इंपॉर्टेंट है लिखा हुआ है यह बोड पे CNT Act को Council of India Act भारत परिशद अधिनियम 1892 की धारा 5 के तहत अधिनियम इत किया गया लागू किया गया समझ में आया धारा 5 के तहत अभी पीछे एक जगह धारा 19 पड़े थे धारा धारा में कंफ्यूज करिएगा किसमें धारा 19 पड़े थे 1889 वाले में जिसमें पहली बार खुटकट्टी लाया गया 1879 में उसमें धारा उस कानून की धारा 19 के तहत यह Council of India Act की धारा 5 के तहत C&T को लागू किया गया और आदेश किसने दिया Governor General कौन था Lord Elgin देख लिजे Governor General Elgin इसमें शायद Lord Elgin था एक बार देख लिजेगा मेरे खाल से Lord Elgin है पका Elgin का दौर कब था Elgin, Elgin Elgin 1905 में आया है Elgin का duration निकालके बताई न हमको एक बार देख लेंगे कोई बात नहीं मेरे वसे भी हिस्ट्री अच्छा नहीं है मैंने रिसर्च के दौरान यह पढ़ा कि Elgin के समय लागूँगा एक बार आप देख लिजेगा कोई बात नहीं आगे बढ़ जाए कोई confusion नहीं इसमें एक सवाल आपसे पुछेगा कि यह जो CNT Act है यह कौन से कानून से प्रभावित है तो यह बंगाल कास्तकारी अधियम लिख लिए कि यह बंगाल कास्तकारी अधियम 1885 से प्रभावित है बंगाल कास्तकारी अधियम का प्रभाव है इसकर बंगाल कास्तकारी अधियम 1885 से प्रभावित है और एक लास्ट इंफर्मिशन लिखे, पूछेगा कि CNT Act को पहली बार कब कहा प्रकासित किया गया, तो सरकारी जो कानून नियम उसको गजट में, बजट नहीं, गजट, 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 अभी जितना नोटिफिकेशन आता है सब गजट में आता है न, तो कौन से गजट में क्योंकि इस समय जार्खन तो था नहीं, दियार भी नहीं था, तो बंगाल गजट में लिखे, इसे पहली बार बंगाल गजट में प्रकाशित किया गया, समझ में आ गया, C&T Act का मैंने background बता दिया आपको, अब हम लोग पहुंच गें C&T Act तक, अब C&T Act का अगली क्लास में उदेश्य क्या है, छोटा सा है, विशेष्टा क्या है, फोटा सा है, पढ़ लेंगे, और उसके बाद उसके terminology, terminology में एक क्लास लेगा, अगली क्लास में इसका उदेश्य इसका जो characteristics और इसकी terminology पर हम लोग बातचीत करेंगे, तर्म्स को समझने में थो आसा time दाएगा, मैं example वेगर से समझाने के क्वश्चिक, बहुत सारे ऐसे terms है, और अगर समय मिल गया तो फिर section की तरफ चल चलेंगे, 1885, अब किसी का कोई सवाल है, कोई doubt है, कोई बात है, त 1885, हम लोग की किताब में गलत हो गया है लिखने में, 1879 या something कुछ लिखा गया है गलती से, 1885 है, बंगल का स्तकारी अधिनी, अब आप में से किसी को कोई सवाल पूछना है, कोई बात है, तो पूछ लिजे, सरकारी होता है, गजट हमेशा सरकार का होता है, सरकार के जितने notifications हैं वो गजट, गजट में जब तक प्रकासित नहीं होगा, तब तक वो एक तरीके से implement नहीं हो सकता है, उसको legal मानेता नहीं होता है, न्यूस्पेपर नहीं, गजट अलग चीज होता है, गजट सरकार जारी करती है, अभी जैसे आप सर्च करीगा ना, गजट ऑफ इंडिया, गजटियर का पूरा वेब साइट बना हुआ है, भारत सरकार के गजट, कोई भी नई चीज, जैसे अभी कोई भी कानून बना मान संसद में अभी मानलीच सरकार ने एक प्रोपोजल रखा कि जो कोई चोरी करेगा, एक्जाम में करवाएगा, उसको एक करोड का जुर्माना दस साल के जिल, तो वो तभी लागू माना जाएगा, जैसे राश्पती जैसी ही अस्ताक्षर करेंगा, वैसे गजट में प्रकास निवसाब को दिहान रखना है कि ये कमटिशन एक लाया गया, 1897 में, कुछ होगा उसमें तो हम बता देंगे आगे जाके, कनेक्ट कर देंगे, कोई दिकत नहीं है न, चलिए, थैंक्यू, अगली क्लास में हम लोग मिलते हैं, ऑनलाइन में जितने लोग जुड़े, आप अज़ेRight विरिवसाब को मैं स सराथ देंगे टो हम देंगे, जज़ चट्राइ हम लोग में हम लोग में, कर अब दो हम Bast bits वाधे जब स्पी में है, कर दो हम दो हम दोड़े करूंश में लोग में है, कि ये समसकित नहीं सराथ औरag छों दो चाह mic वाओंए तो है